आप सभी को नमो रत्नत्रयाय। आज जैसे कि आप सभी जानते हैं कि 6 दिसंबर है। आज ही के दिन 1965 में एक महान बुद्धिजीवी व्यक्ति डॉक्टर बाबा साहेब आंबेडकर ने हमारे हाथ क्रांति की मशाल देकर हमें अलविदा कहा था। उस मशाल ने अपने समय कई जिंदगियां बदली और आज हमारी जिम्मेदारी बनती है कि उस मशाल को बुझने नहीं देना है। तो इसी उद्देश्य को कायम रखने के लिए आज का यह सत्र परियति धम्मा द्वारा आयोजित किया गया है कि इसके हेतु हम बाबा साहेब को सही मायने में मान वंदना दे पाए। सर्वप्रथम इस सत्र में आगे बढ़ने से पहले हम बौद्ध संस्कृति अनुसार शील ग्रहण कर लेते हैं। तो मैं भंते जी से अनुरोध करूंगा कि वह शील दे।
साधु साधु साधु। ओकास वन्दामि भन्ते द्वारतेन मया कतं सब्बं अपराधं खमतु मे भन्ते। द्वितीयंपि ओकास वन्दामि भन्ते द्वारतेन मया कतं सब्बं अपराधं खमतु मे भन्ते। तृतीयंपि ओकास वन्दामि भन्ते द्वारतेन मया कतं सब्बं अपराधं खमतु मे भन्ते।
खमामि खमतब्बं।
तीसरन पंचशील याचना। ओकास अहं भन्ते तीसरणेन सह पञ्चशीलं धम्मं याचामि अनुग्रहं कृत्वा शीलं देथ मे भन्ते। द्वितीयंपि ओकास अहं भन्ते तीसरणेन सह पञ्चशीलं धम्मं याचामि अनुग्रहं कृत्वा शीलं देथ मे भन्ते। तृतीयंपि ओकास अहं भन्ते तीसरणेन सह पञ्चशीलं धम्मं याचामि अनुग्रहं कृत्वा शीलं देथ मे भन्ते।
යමහං වදාමි තං වදේත.
आं भन्ते।
भगवान buddha को नमो तस्से बोलकर तीन बार नमस्कार कीजिए।
नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स। नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स। नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स।
බුද්ධං සරණං ගච්ඡාමි।
बुद्धं शरणं गच्छामि।
ධම්මං සරණං ගච්ඡාමි।
धम्मं शरणं गच्छामि।
සංඝං සරණං ගච්ඡාමි।
संघं शरणं गच्छामि।
ဒ ුතියම්පි බුද්ධං සරණං ගච්ඡාමි।
द्वितीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
ဒ ුතියම්පි සංඝං සරණං ගච්ඡාමි।
द्वितीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
ဒ ුතියම්පි සංඝං සරණං ගච්ඡාමි।
द्वितीयंपि संघं शरणं गच्छामि।
තතියම්පි බුද්ධං සරණං ගච්ඡාමි।
तृतीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
තතියම්පි ධම්මං සරණං ගච්ඡාමි।
तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
තතියම්පි සංඝං සරණං ගච්ඡාමි।
तृतीयंपि संघं शरणं गच्छामि।
සරණාගමනං සම්පුන්නං।
आं भन्ते।
පාණාතිපාතා වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි।
पाणातिपाता वीरमणि सिक्खापदं समादियामि।
मैं प्राणी हत्या नहीं करने का
मैं प्राणी हत्या नहीं करने का
शील ग्रहण करता हूँ।
शील ग्रहण करता हूँ।
अदिन्नादाना वेरमणि सिक्खापदं समादियामि।
आदिन्नदाना वीरमणि सिक्खापदं समाधियामि।
मैं चोरी नहीं करने का
मैं चोरी नहीं करने का
शील ग्रहण करता हूँ।
शील ग्रहण करता हूँ।
कामेसु मिच्छाचारा वेरमणि सिक्खापदं समादियामि।
कामेषु मिथ्याचारा वीरमणि सिक्खापदं समाधियामि।
मैं व्यभिचार नहीं करने का
मैं व्यभिचार नहीं करने का
शील ग्रहण करता हूँ।
शील ग्रहण करता हूँ।
मुसावादा वेरमणि सिक्खापदं समादियामि।
मुसावादा वीरमणि सिक्खापदं समाधियामि।
मैं झूठ नहीं बोलने का।
मैं झूठ नहीं बोलने का।
शील ग्रहण करता हूँ।
शील ग्रहण करता हूँ।
सुरामेरय मज्जपमादट्ठाना वेरमणि सिक्खापदं समादियामि।
सुरामेरय मज्जपमादठाना वीरमणि सिक्खापदं समाधियामि।
मैं नशा नहीं करने का।
मैं नशा नहीं करने का।
शील ग्रहण करता हूँ।
शील ग्रहण करता हूँ।
ये मेरा पंचशील।
ये मेरा पंचशील।
इस जीवन का।
इस जीवन का।
कल्याण के लिए।
कल्याण के लिए।
अगले जन्म का।
अगले जन्म का।
सुख शांति के लिए।
सुख शांति के लिए।
सभी दुखों से।
सभी दुखों से।
मुक्त होने के लिए।
मुक्त होने के लिए।
हेतु बने।
हेतु बने।
साधु साधु साधु।
साधु साधु साधु।
जैसा कि हमें इतिहास में कई बार ऐसे उदाहरण मिलते हैं कि बौद्ध धर्म हमेशा से एक राजधर्म रहा है। इसकी कमान हमेशा से ऐसे व्यक्तियों ने संभाली है जो स्वयं काफी बुद्धिमान तथा तार्किक विचारों के थे। बाबा साहेब ने तो यह तक कह दिया कि मुझे सूट बूट वाला भिक्षु चाहिए। तो इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए हमारे साथ आज भारत के अलग-अलग भागों से ऐसे ही निष्ठावान तथा गौरवशाली भिक्षु जुड़े हुए हैं जो कि अलग-अलग अनुशासन में स्थापित है। तो परिचय की शुरुआत करते हैं पूजित आदरणीय भंते यश से।
हम्म।
भंते जी का जन्म बौद्ध गया महाविहार के पास हुआ था। भंते जी की दीक्षा 2010 में हुई थी जब उनकी आयु केवल 14 साल थी। भंते जी ने त्रिपिटक का अध्ययन सिन्हली तथा हिंदी भाषा में किया हुआ है। आपको मेरा आदरणीय वंदन भंते जी।
आशीर्वाद आशीर्वाद।
हमारे आज के दूसरे अतिथि और धम्म कथिक है पूजनीय भंते गुणानंद जी। भंते जी को इस काषाय वस्त्र में अनेक वर्ष हो गए हैं। भंते जी का जन्म यवतमाल में हुआ था और भंते जी ने अपना काफी समय औरंगाबाद में रहकर पूरे महाराष्ट्र में प्रचार प्रसार किया है। इसी के साथ भंते जी कई धार्मिक परिषदों का हिस्सा रहकर उनका नेतृत्व भी किया है। भंते जी ने 6 साल श्रीलंका में और 1 साल ऑस्ट्रेलिया में रहकर धर्म का अध्ययन किया है। भंते जी काफी सरलता से गंभीर विषयों पे अपना उपदेश देते हैं। भंते जी आपको भी मेरा त्रिवार वंदन।
आगे बढ़ते हुए हमारे तीसरे धम्म कथिक के और पूजित भंती श्री सिवली आभा सरोवर। भंते जी का जन्म नागपुर में हुआ था। भंते जी ने 16 साल की उम्र में सामने चीवर लिया था। भंते जी ने अपनी युवा अवस्था का काफी समय युवाओं को धर्म सिखाने में समर्पित किया है। भंते जी अभिधम्मा में काफी रुचि रखते हैं और फिलहाल पटिसंविदा अभिधम्मा में मास्टर्स कर रहे हैं थाईलैंड से। भंते जी की उपसंपदा थाईलैंड में हुई है और भंते जी फिलहाल वही निवास कर रहे हैं। आप तीनों को मेरा त्रिवार वंदन। आज का सत्र अपने आप में काफी ज्यादा महत्व रखता है। जैसा कि बाबा साहेब हमेशा कहा करते थे कि समाज के रथ को चलने के लिए दो पहियों की आवश्यकता होती है, धर्म तथा राजनीति। पर कोई भी रथ तभी चलेगा जब उसके दोनों पहिए तालमेल में चले। लेकिन आज की सामाजिक प्रवृत्ति इसके बिल्कुल विपरीत प्रतीत होती है। धर्म में राजनीति की मिलावट तथा तथा राजनीति में धर्म की मिलावट। अब सवाल उठता है कि अब इस विडंबना का जवाब कहाँ टटोले, तो इसका जवाब हमें सिर्फ हमारे अकालिक धर्म में मिल सकता है। तो मैं पूजनीय भंते यश से जानने की अनुमति चाहूंगा कि धर्मानुसार धर्म के लुप्त होने के क्या कारण है। कृपया भंते जी इस प्रश्न पर प्रकाश डालें।
हम्म, बहुत अच्छा प्रश्न है। अ, प्रतिपत्ति, प्रतिवेद और पर्याप्ति, ये तीन है बुद्ध शासन में अलग-अलग। तो प्रतिवेद मतलब जो धर्म विनय है, जो भगवान बुद्ध का ज्ञान है, वो उसी प्रकार जिस प्रकार में हम लोग सुन रहे हैं, मतलब भगवान बुद्ध जो बताएं धर्म विनय, या जो रात को मतलब जो रात को सम्मा संबुद्ध हुए, यांच रात्रिं तथागतो अभिसंबुद्धं यांच रात्रिं तथागतो अनुपादिशेषाय परिनिब्बानाय निब्बानायति यं एतस्मिन् अंतरे भासति लभति निदिशति सब्बन्तं तथैवति नो अन्यथा। ये लोकाबोध सूत्र में गाथा है कि भगवान बुद्ध जिस रात्रि को सम्मा संबुद्ध हुए और जिस रात्रि को परिनिर्वाण होंगे, उस रात्रि के बीच, उस दो प-, समय के बीच में जो भी बोलेंगे, जो भी प्रकाश करेंगे, जो भी धर्म बताएंगे, जो भी विनय बोते-, बताएंगे, वो उसी प्रकार होगा, अन्य प्रकार से नहीं, वो कोई बदल नहीं सकता। तो प्रति-, जो धर्म विनय जो भगवान बुद्ध के मुख से निकला है, वो विनय जो है धर्म है, वो उसी प्रकार से जो वो, मतलब उस धर्म विनय को पटिवेद बोलता है। दूसरा बोलता है प्रतिपत्ति, जो धर्म विनय के अनुसार जीवन यापन कर रहा है, शील समाधि प्रज्ञा आदि प्रैक्टिस कर रहा है, उसको बोलता है प्रतिपत्ति। और तीसरा है प्रतिवेद, मतलब उसको लाभ उठाकर, जैसे सोतापन, सकदागामी, अनागामी, अरहत आदि जो फल पा रहा है, ये तीन भाग है। तो देखिए भगवान बुद्ध के समय धर्म सुनने के बाद लोग धर्म का बोध करता था। सबसे पहले ये अधिगम, जो धर्म बोध करने का जो सिस्टम है, जो धर्म बोध करता है लोग सुनकर उसी प्रकार वो धर्म बोध करता है। वो जो शासन है अधिगम, वो अधिगम शासन सबसे पहले नष्ट होता है, भगवान बुद्ध बताए। सबसे पहले सबसे पहले धर्म सोतापन, सकदागामी, अनागामी, अरहंत लोग, ये पहले नष्ट होता है वो शासन। अगर कोई भी एक व्यक्ति भी इस ब्रह्मांड में कोई सोतापन है तो वो जो जो धर्म है, जो भगवान बुद्ध बताएं, जो अधिगम है, वो नष्ट नहीं होता है। तीनों शासन सुरक्षित है। दूसरा है प्रतिपत्ति, जो भी सील गुण आचरण कर रहा है तो उसी प्रकार धर्म विनय के अनुसार, तो वो भगवान बुद्ध बताएं प्रतिपत्ति सुरक्षित है। अगर कोई एक व्यक्ति भी एक व्यक्ति भी सील गुण धर्म पालन कर रहा है तो धर्म शासन नष्ट नहीं होता है, बुद्ध शासन विनाश नहीं होता है, खत्म नहीं होता। चाहे भिक्षु भिक्षुनी उपासक उपासिका अगर सील आचरण कर रहा है तो मान ला आके वो शासन नष्ट नहीं होता है। तो ये तीन शासन है जो प्रतिपत्ति, प्रतिवेद और पर्यत्ति, ये जो तीन है वो तीन मतलब अभी तो अधिगम पूरी तरह से नष्ट हो चुका करके नहीं बोल सकते, सोतापन इस दुनिया में हो सकता है, आदि मार्ग फल लाभी हो सकता है। तो हम लोग सबसे पहले सोचना चाहिए जो कोई लोग सील पालन कर रहा है तो, धर्म का आचरण कर रहा है तो, या कुछ भी कर रहा है धर्म का काम, तो वो बुद्ध शासन के लिए उन्नति के लिए काम कर रहा है, बुद्ध शासन को बढ़ाने के लिए, बुद्ध शासन के लिए ले जाने के लिए काम कर रहा है। तो ये पहली बात हम लोग समझना चाहिए। दूसरी बात, भगवान बुद्ध सद्धम्म प्रतिरूप सूत्र है एक, वो धर्म नष्ट होने का सीधा कारण उसमें बताएं। भगवान बुद्ध बताते हैं जो कोई लोग व्यक्ति, भिक्षु भिक्षुनी उपासक उपासिका कोई भी लोग भगवान बुद्ध को इज्जत सत्कार सम्मान करना छोड़ देता है तो, श्री सद्धर्म को इज्जत सत्कार करना छोड़ देता है तो, कहना मानना उसके अनुसार चलना छोड़ देता है तो, आर्य महासंघ को सील गुण धर्म पालन करना और भिक्षु संघ को इज्जत सत्कार सम्मान कहना मानना छोड़ देता है तो, और सील के प्रति इज्जत सत्कार सम्मान कहना मानना और उसको पालन करना छोड़ देता है तो, और समाधि के प्रति ध्यान साधना के प्रति इज्जत सत्कार सम्मान करना उसको वैल्यू देना छोड़ देता है तो, ये पांच, भगवान के प्रति, उनके बताए हुए श्री सद्धर्म के प्रति, उनके बताए गए धर्म के अनुसार विनय के अनुसार जो सील गुण धर्म पालन करके भिक्षु जीवन बिता रहे भिक्षु श्रावक संघ के प्रति, और चौथा सील के प्रति, और पांचवा समाधि के प्रति। अगर किसी को कोई इज्जत नहीं है तो, कोई सत्कार सम्मान नहीं है तो वो बुद्ध शासन पतन होने का कारण बनता है, नष्ट होने का कारण बनता है सीधा। इसलिए कोई भी व्यक्ति भगवान बुद्ध को निंदा कर रहा है तो वो बुद्ध शासन पतन का कार्य काम कर रहा है। जो कोई भी व्यक्ति धर्म को निंदा कर रहा है तो, श्रावक संघ को निंदा कर रहा है तो, सील का जरूरत नहीं है बोल रहा है तो, समाधि का जरूरत नहीं है बोल रहा है तो, वो बुद्ध शासन का पतन का कारण बनता है, बुद्ध शासन को पीछे खींचने का कारण बनता है।
कोई भी व्यक्ति तीसरन को निंदा कर रहा है तो, कोई व्यक्ति में ध्यान साधना को निंदा कर रहा है, किसी भी ये पांच कारण को निंदा कर रहा है तो वो पतन का कारण, वो बुद्ध शासन पीछे खींचने का कारण बनता है। इसलिए हम सभी लोग सबसे पहले बुद्ध शासन धर्म में एक ही है, भगवान बुद्ध बताता है चित्त प्रसाद। चित्त प्रसाद एक संपत्ति है जो धर्म मार्ग को आगे लेकर जाता है। तो तीसरन के प्रति जो चित्त प्रसाद आता है, सील के प्रति जो प्रसन्न आता है, समाधि के प्रति जो खुशी आता है, प्रसन्न आता है, वो जिस किसी उपासक उपासिका या भिक्षु भिक्षु जो कभी कभी सील पालन करना मुश्किल हो सकता है, ध्यान करना मुश्किल हो सकता है, लेकिन वो इज्जत रखता है, दिल में गौरव रखता है, मानता है, विश्वास करता है, वो शासन को आगे ले जाने का काम कर रहा है। तो वो बात हम लोग समझना चाहिए कि बुद्ध शासन नष्ट होने का ये पांच कारण भगवान बुद्ध सीधा बताएं धर्म में। तो इसीलिए उसको गौरव करते हुए, उसको समझते हुए हम लोग धर्म को आगे ले जाने के लिए कोशिश करना चाहिए। ठीक है,
काफी सुंदर आपने हम सबको समझाया। भंते गुणानंद जी, आप महाराष्ट्र में इतना समय रह चुके हैं, वहाँ की राजनीतिक व्यवस्था को जानते हैं, तो मैं आपसे यह जानना चाहूंगा कि बाबा साहेब का बौद्ध राष्ट्र बाकी संप्रदाय के जो राष्ट्र है जैसे हिंदू राष्ट्र या फिर खालिस्तान, ये जो हम आजकल नाम सुन रहे हैं, वह उनसे अलग कैसे है और हम इसे समझने में कहाँ चूक रहे हैं?
नमो बुद्धाय। <clears throat> तो सबसे पहले हमें समझ लेना है कि भगवान बुद्ध का शासन क्या है, ठीक है। और जो शासन बाबा साहब ने हमें दिया है, खास करके यहाँ के लोगों को, तो वो है थेरवाद शासन, जिसको ऐसा कह सकते हैं जो मूल रूप से तथागत सम्यक संबुद्ध ने जो धर्म लोगों को सिखाया है, उसी परंपरा के अनुसार जो बुद्धवाणी आई हुई थी, उसी को आ, उसी शिक्षा को भगवान बुद्ध के शासन में थेरवाद शिक्षा कहते हैं। वही मूल बुद्ध शासन है और वही शासन हमें हमें बाबा साहब ने परिचित कराया करवाया है। और खास करके बाबा साहब ने स्टडी तो सब की है। <clears throat> स्टडी बाबा साहब ने हर संप्रदाय की भी की है और खास करके महायान की भी की। और बाबा साहब ने उसी समय जब महायान का टेक्स्ट जब वो रेफर कर रहे थे, बाबा साहब को बहुत अच्छी संस्कृत भी आती थी, तब उन्होंने वो स्टेटमेंट यूज किया था कि इसमें मतलब थोड़ी मिलावट है, ठीक है। और इस आ, मतलब बाबा साहब ने जिस अर्थ से जो जैसे आपने ज्ञान के अनुसार समझते हुए जो बात कही है, उस बात पर अभी इस यहाँ हमारा हमारी गलती ये होती है कि आ, बाबा साहब ने ऐसा कहा है कि इसमें मिलावट हुई है, इसका मतलब बुद्धवाणी में कुछ तो भी मिलावट है।
तो लोग क्या सो- ये ये चूक है यहाँ पर। फिर जब भी त्रिपिटक में, जो मूल त्रिपिटक है, अभी जब भी उसमें कहीं कोई अ, देवता का नाम आता है, सुगति का नाम आता है, कर्म विपाक का नाम आता है, पाप पुण्य का नाम आता है, और यहाँ तक कि कहीं जहाँ ब्राह्मण नाम आता है त्रिपिटक में, लगता है कि उनको किसी ने जोड़ दिया है, मतलब अपने बुद्धि का थोड़ा उपयोग नहीं करते, यहाँ चूक हो गई। ठीक है, बाबा साहब ने प्रतिज्ञा देते हुए कहा है कि मैं बुद्ध धर्म के विरुद्ध कोई भी कार्य नहीं करूंगा। ओके, और उसी के अनुकूल जो है कार्य वो करूंगा। और बाबा साहब ने ये भी कहा था, अ, जब दीक्षा दी थी और 15 अक्टूबर के दिन में, अ, बाबा साहब ने कहा था कि मैंने ये जो आप लोगों को बुद्ध धाम दिया है, ये कोई गले में मटका नहीं दिया है, है ना, आप पर वो जिम्मेदारी भी है। और अगर ऐसी जिम्मेदारी नहीं निभाओगे तो ये दूसरे लोग समझेंगे और कहेंगे कि इन महारों ने धर्म को बांट दिया है। ठीक है, तो ये चूक हो जाती है कि हमें बाबा साहब ने हमें क्या दिया है। ठीक है, तो मूल जो बुद्ध की शिक्षा, जो थेरवाद, जो बुद्ध शासन था, वो बाबा साहब ने हमें दिया है। ठीक है, तो सबसे पहले समझना ये जरूरी है। और दूसरी बात है कि जिससे, आ, जिन शब्दों के बारे में ये कहा है कि त्रिपिटक में मिलावट थी, तो ये बाबा साहब ने ये नहीं कहा था कि थेरवाद त्रिपिटक में, क्योंकि बाबा साहब ने आ, सूत्र पिटक आदि विनय पिटक का कुछ स्टडी किया था। ठीक है, तो इसीलिए भी आ, वो जो यहाँ चूक हो जाती है कि मिलावट है करके जो देखने का नजरिया है, और दूसरे ये तो चूक हो जाती है। दूसरी बात यह है कि आ, किसी के द्वारा हम समझाई हुई बात को नहीं समझते हैं। मतलब जैसे कि आ, क्या कहते हैं, जैसे अगर बहुत अच्छा गुरु है, भिक्षु है, बहुत ज्ञानी है, उसके द्वारा समझाई हुई बात पर विश्वास नहीं करते, लेकिन जो आ, बाकी लोग जो है, आ, स्वयं को बुद्धिमान समझते या जग में कोई प्रसिद्ध लोग हैं, तो वो लोग, उन लोगों ने कुछ ग्रंथ लिखे, उन पर भी स्वीकार करते, अरे इन लोगों ने तो ऐसा कहा है। तो अपनी वास्तविक, अ, जो परंपरा है, जो शिक्षा है, उनको बिना समझे दूसरों के रेफरेंस को लेता है आदमी कि हाँ बौद्ध धर्म में ऐसा है, है ना, बुद्ध आदि आदि ऐसे सिखाया, ऐसे नहीं सिखाया आदि। तो यहाँ चूक हो जाती है बाबा साहब के जो भी धर्म दिया है उनको समझने में। ठीक है, और ऐसे बहुत सारे, अ, ये है कारण है, जैसे कि बाबा साहब ने, अ, जिन जिन, अ, प्रश्नों पर भी कभी इस प्रश्न ये किए थे सवाल, मतलब उठाए थे कि ये बात ऐसी हो सकती है क्या, तो उसके उत्तर भगवान बुद्ध के धर्म में, अ, न खोज कर हम बाहरी लोगों के स्टेटमेंट में, किताबों में ढूंढते हैं, ये एक चूक हो जाती है। ठीक है, जैसे कि उदाहरण देखा जाए तो बाबा साहब, अ, संघ का बहुत गौरव करते थे, इसलिए संघ, संघ को हमेशा मिलते भी थे, अलग।
संघ के द्वारा बाबा साहब मतलब एक आ, मतलब गौरव भी किया था और बाबा साहब भी हमेशा संघ का गौरव करते थे। लेकिन लास्ट टाइम में उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया था कि मतलब ऐसे जस्ट वो जानना चाहते थे कि उसका उत्तर किसी चंद्रमणि भंते के द्वारा कि आखिर क्या है। ठीक है, जैसे कहते कि मैं संघ को शरण नहीं जाऊंगा क्योंकि संघ जैसे जैसे देख लोग देखते हैं तो उसमें कोई दिखाई नहीं देता है। तो आ, लेकिन बात ये क्लेरिफिकेशन बाद में दे दिया, लेकिन बाबा साहब अंत में कहते कि मैं सिर्फ चंद्रमणि भंते जी इस पर क्या उत्तर देते हैं ये जानने के लिए मैंने प्रश्न किया था, है ना। अगर ऐसा नहीं होता है तो चंद्रमणि भंते जी को भी नहीं बुलाते, है ना। तो बात ऐसी है कि ये चूक हो जाती है कि वो हमें आधी अधूरी सी बात समझ में आती है कि ऐसा कहा गया है, उसके अंत तक हम नहीं पहुंच पाते हैं। और इस कारण से भी बहुत सारे लोग समझते हैं कि हमें संघ की जरूरत नहीं है और हम बिना संघ से भी बहुत कुछ कर सकते हैं। यहाँ चूक हो गई है बाबा साहब के धर्म मिशन को समझने के लिए। और दूसरी बात है कि आ, संघ संघ के बिना संघ के बिना ये शासन नहीं हुआ करता है। ठीक है, संघ इस बुद्ध मतलब संघ यानी कि ये अरहंतों की ध्वजा को धारण किया हुआ उपसंपदा प्राप्त धर्म और विनय से संपन्न जो व्यक्ति होता है सुपटिपन्न, ऐसा श्रावक संघ है। और ये बाबा साहब भी बहुत अच्छे से जानते थे, लेकिन यहाँ चूक हो जाती है कि हमें समझ में नहीं आता है कि संघ की भूमिका क्या है। दूसरी बात, यहाँ हमें ये चूक हो जाती है कि हमें धर्म को समझना बहुत जरूरी जरूरी है कि धर्म आखिर क्या है, धर्म का अस्तित्व में आना क्या होता है। धर्म धर्म का अस्तित्व में आना यानी कि लोगों की सिर्फ क्वांटिटी बढ़ना ऐसे नहीं होता है। धर्म एक सद्गुण है, धर्म सद्गुण है, चाहे वो श्रद्धा हो, श्रद्धा भी एक सद्गुण है, शील शील भी एक सद्गुण है, करुणा सद्गुण है। सद्गुण की बातों में बोलने से नहीं होता है होता है। ये जो समता है, समता का व्यवहार यानी कि जो सबके प्रति मैत्री प्रेम का सद्भाव का व्यवहार रखता है, तो ये केवल बोलने के लिए नहीं होता है। अगर लोग बड़े बड़े भाषण करते समय बोलते हैं कि हमारा समतावादी समता पर आधारित, लेकिन उनके प्रैक्टिकल लाइफ में नहीं होता है। ये धर्म केवल किताबों में नहीं होता है, ना ही बोलने की वाणी में होता है। धर्म एक सद्गुण है और आपके हृदय में धारण किया होना चाहिए। इसीलिए जैसे कि बंती ने थोड़ा सा परिचय दिया था कि धर्म के कुछ अंग होते हैं, शासन के अंग होते हैं, जैसे परियत्ति, पटिपत्ति और पटिवेद। इसका अर्थ होता है कि जो भगवान बुद्ध की जो शिक्षा है, उस शिक्षा को हमें पहले बहुत अच्छी तरह से समझना जरूरी होता है और उस शिक्षा को केवल ग्रंथ में नहीं, आपने हृदय में संजय रखना होता है। अपना खुद का गुण होना चाहिए, जैसे शील है, चाहे करुणा हो, चाहे शांति सहनशीलता हो, यह अपना गुण बनना चाहिए। तो जब ऐसा गुण बन जाता है तो शासन का दूसरा अंग उसे कहते हैं पटिपत्ति। और जब इसी के प्रतिफल जब लोगों को मिलते हैं, धर्म के प्रतिफल व्यक्ति देखता है, वो पटिवेद कहलाता है। तो इस तरह से शासन का अस्तित्व बना रहता है। तो हमें समझना जरूरी है कि हमारी चूक कहाँ हो जाती है, ठीक है। तो हमने बाबा साहब के लोग बोलते हैं मिशन को हमें आगे बढ़ाना है, तो बढ़ाना है मतलब ऐसे क्वांटिटी से बढ़ बढ़ाया नहीं जा सकता है, ठीक है। भारत को अगर बौद्ध में बनाना है तो हमें उसे मतलब जैसे कि लोग किसी अन्य जाति में पैदा हुए तो उनकी परंपरा आदि आदि उसको द्वेष से नहीं किया जा सकता है, उसे मैत्री करुणा सद्भाव से होता है, ठीक है। और दूसरी बात है कि जैसे कि कोई व्यक्ति जब व्यक्ति सभी बुराइयों से जब व्यक्ति दूर रहता है और अच्छाइयों को अपनाता है और अपने मन को निर्मल बनाए रखता है, तो वो भगवान की शिक्षा को धारण करने वाला होता है। तो ऐसे समाज का जो हम निर्माण करते, व्यक्ति का निर्माण करते हैं, और जिस व्यक्ति को सत्य का ज्ञान होता है तो वो व्यक्ति बुद्ध पर श्रद्धा रखता ही है, धर्म पर श्रद्धा रखता है, संघ पर श्रद्धा रखता है। और जब ऐसा रखता है तभी वो सही मायने में इस धर्म को सुरक्षित बनाने वाला, बढ़ाने वाला कहलाता है। अगर तीन रत्नों के प्रति सुविशुद्ध श्रद्धा रखने वाला व्यक्ति एकमात्र भी अस्तित्व में रहता है तो भी वो व्यक्ति धर्म का अस्तित्व बनाए रखता है। तो यहाँ हमारी चूक हो जाती है कि हम लोगों को भौतिक स्तर पर या अन्य अन्य स्तर पर, जैसे सांस्कृतिक स्तर पर लोगों को बदलना चाहते हैं, इससे इतने से मात्र नहीं होता है। हाँ, ये भी एक शासन के अंग होते हैं। परिनिर्वाण के बाद शासन के और दो अंग जुड़ जाते हैं, उसको कहते हैं सिंबल्स बोलते हैं, सांस्कृतिक रूप से कि जो सिंबल्स होते हैं वो होते हैं, और तीसरा होता है धातु। इस उसका अस्तित्व में रहना भी इस शासन का अस्तित्व मतलब रहना होता है। इसलिए भी ये परिपूर्ण आकार से समझना बहुत जरूरी है। अगर आधे अधूरा अगर हम समझ लेते हैं तो हम भटक जाते हैं। और बात ऐसी होती है कि जो पहले से भटका हुआ आदमी होता है उसी को हम अपना मार्गदर्शक बनाते हैं कि कहते हैं उसको हे भले आदमी हमें कोई सही रास्ता बता दे। वो क्या कहेगा, पहले से खुद ही भटका हुआ है, लेकिन उसको पूछा जाता है तो कहेगा नहीं कि मैं खुद भटका हुआ हूँ, उसको क्योंकि उसको तो अभी बताना है, तो कहेगा कि यहाँ से ऐसे जाओ, बाद में ऐसे मुड़ो, ऐसे करो, ये नहीं करना है, वो नहीं करना है, इसके विरुद्ध रहना है। है ना? खुद भटका हुआ है तो भटका हुआ आदमी सही रास्ता कैसे बता सकता है? और भटका हुआ आदमी कभी भी सही डेस्टिनेशन पर नहीं जा सकता है। यही चूक हो गई है। इसलिए अगर सही ये चूक को सुधारना है, गलती को सुधारना है, तो एक ही बात करनी है। जो भगवान बुद्ध ने जो सुविशुद्ध धर्म बताया है जो आज त्रिपिटक में मौजूद है, उसको सही अर्थ से जान लेना है। ध्यान रखना है, सही अर्थ से जान लेना है, नहीं तो गलत अर्थ तो बहुत निकालते हैं लोग। जैसे आजकल लोग इतने सारे गलत अर्थ निकालते हैं, खास करके आजकल के लोगों में प्रचलित आता है, जैसे आत्मदीप भाव का अर्थ बताते हैं, गलत बताते हैं, ठीक है, और इतना गलत बताते हैं और फिर ऐसे मतलब क्या कहते हैं, ऐसे जोर जबरदस्ती करके वो दूसरों को सिखाते कि नहीं उसका ऐसा ही अर्थ है, ऐसा कहते हैं कि उनके पॉकेट से ही वो बात निकली हुई है, ठीक है। मतलब इस तरह से जब गलत अर्थ लिया जाता है तो धर्म की परिहानि का ये कारण होता है। जब भगवान buddha, भगवान buddha भी अपनी वाणी में कहते हैं कि जब कोई व्यक्ति धर्म के पद और उसके स्पष्टीकरण को गलत तरीके से मतलब वो बताता है तो ये धर्म की परिहानि का कारण, यही चूक हो जाती है और इसीलिए धर्म के जो प्रतिफल मिलना चाहिए लोगों को नहीं मिलते हैं, ठीक है। तो बाबा साहब ने तो ये कार-, कारवां यहाँ तक लाया है, धर्म हमें यहाँ तक दिया है, लेकिन आगे ले जाने में जो असमर्थता हो दिखाई दे हो रही, तो ये क्यों, क्यों, क्योंकि लोग हम कोई भौतिकता की ओर से आगे ले जाना चाहते हैं। धर्म भौतिक नहीं है, आध्यात्मिक गुण है। जब ये धर्म यानी कि भगवान की शिक्षा जब लोगों का सद्गुण बढ़ना शुरू होगी, तब आप देखोगे धर्म का अस्तित्व, तब देखोगे धर्म को बढ़ते हुए देखोगे और धर्म के महान प्रतिफल को समाज के लोगों, लोगों में देखोगे। यही चूक हो रही, तो हमें ये सुधारनी जरूरी है।
साधु साधु भंते जी, आपका बहुत बहुत साधुवाद। लेकिन भंते जैसे आपने बीच में एक शब्द कहा कि बौद्धमय राष्ट्र, भंते जी इस सपने को पूरा करने के लिए हमें भिक्षुओं के निर्देश, निर्देशानुसार चलने वाले समर्थक उपासक भी चाहिए। तो मैं आप तीनों से जानना चाहूंगा कि बाबा साहेब के अनुसार एक श्रेष्ठ उपासक कौन है। अ, अनुमति चाहता हूँ कि भंते श्री शिवली की शुरुआत करें कि एक श्रेष्ठ उपासक बाबा साहेब की नजरों में कौन है।
तो बाबा साहेब के नज़रों में एक श्रेष्ठ उपासक कौन हो सकता है? मैंने जितना उनका साहित्य पढ़ा है उसके अनुसार से एक बात जो मुझे स्पष्ट हुई है वह ये लगता है कि कहीं ना कहीं बाबा साहेब ने करुणा को बहुत महत्व दिया है, क्योंकि वो उन्हें खुद भी बोधिसत्व कहा जाता है और हम जानते हैं कि कोई बोधिसत्व करुणा के आधारों पर ही, करुणा के आधार पर ही उसकी बोधिसत्व के पारमिताएं पूर्ण होना शुरू होती है। तो वो व्यक्ति जो समाज के प्रति अपना कर्तव्य जानता है, है ना, पर खुद को भी उसी रूप में वो शिक्षित बनाए। शिक्षित मतलब ये नहीं कि सिर्फ एकेडमिक हो, उसे बुद्ध शासन का अच्छी प्रकार से ज्ञान हो। बुद्ध शासन का अच्छी प्रकार से ज्ञान हो मतलब ये नहीं कि उसे पूरा त्रिपिटक, विनय पिटक, सुत्त पिटक, अभिधम्म पिटक का ज्ञान हो। मुझे ऐसा लगता है कि उसके जो कर्तव्य है एक व्यक्ति के रूप में और एक समाज के रूप में, ये दो जो कर्तव्य है, ये दो कर्तव्य का उसे भान हो, उसे ज्ञान हो, और उसके अनुसार अगर वो अपने कर्म कर रहा है तो सही मायने में वो एक बाबा साहेब के अनुसार एक सही मायने में उपासक है। क्योंकि व्यक्तिगत कर्तव्य में जो उसके माता पिता के प्रति है ना, जो उसके कर्तव्य है, जो उसके परिवार के प्रति जो कर्तव्य है, अर्थात आर्थिक रूप में सक्षम होना, ये उसका व्यक्तिगत एक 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 एक, एक पहलू हो जाता है। पर सामाजिक जब वो होना चाहता है तो उसको ये बात बहुत ध्यान रखने की जरूरत है कि समाज में उसकी प्राथमिकता तो जो हो धर्म की तरफ हो, जो कि आज सबसे कम देखने के लिए मिल रही है। आज के मोस्ट ऑफ उपासक, चाहे वो सामाजिक कार्यकर्ता भी क्यों ना बन रहे हो, सामाजिक कार्यकर्ता के रूप में भी सामने क्यों ना आ रहे होंगे, तो वो सामाजिक कार्यकर्ता आजकल है, पर उनका आखिरी जो उद्देश्य हो रहा है वो राजनीतिक सीढ़ी हो रहा है, उनके लिए धर्म नहीं हो पा रहा है। इस प्रकार एक जो एक धार्मिक जो उपासक कहते हैं हम, कि धार्मिक उपासक में दो जो बातें बहुत महत्वपूर्ण होती है, एक तो अपने धर्म गुरु के प्रति समर्पण और दूसरा पुण्य कमाने के एक लालसा। यह जो दो कमियां हैं, यह दो, ये दो बातें आज के मोस्ट ऑफ भारतीय उपासकों में देखने के लिए बहुत कम मिलती है। आप चाहे वो श्रीलंका चलो, किसी भी बौद्ध राष्ट्र में चले जाओ, या किसी भी धार्मिक, किसी अन्य संप्रदाय के धार्मिक उपासक को देख लो आप, तो उनमें ये दो लालसा होंगी। पर हमारे यहाँ के जो उपासकों में होते हैं, ये जो दो जो बातें कह रहे हैं कि एक पुण्य और धर्म गुरु के प्रति समर्पण, वो हमें देखने के लिए नहीं मिल रहा है। हमें देखने के लिए मिल रहा है कि आज जो एक जो एक उपासक जो वर्ग होता है वो भिक्षुओं को अपने निर्देशानुसार चलाना पसंद कर रहा है। और बाबा साहेब मुझे नहीं लगता कि ऐसा पसंद करेंगे, क्योंकि क्रांति प्रतिक्रांति में वो साफ साफ कहते हैं कि कोई भी धर्म जो टिकता है वो उसके धर्म गुरु के कारण टिकता है, जब उसका धर्म गुरु नेतृत्व करने वाले होंगे। तो यहाँ पे जो उपासकों की जो सबसे बड़ी गलती हो रही है कि यहाँ के हर उपासक अपने हाथ में नेतृत्व लेने की प्रयास कर रहा है, वो भिक्षु के हाथ में नेतृत्व देना ही नहीं चाहता है। तो मुझे लगता है कि सही मायने में वो उपासक सही मायने में होगा। जिस प्रकार से हमने जब बाबा साहेब थे तो बाबा साहेब को आगे में रखे, हमने धर्म को आगे बढ़ाया है। पर बाबा साहेब फिर बाबा साहेब ने चंद्रमणि इस धर्म की स्थापना के लिए, इस बुद्ध शासन की एक नींव रखने के लिए बाबा साहेब ने भिक्खु का ही हाथ पकड़े, भिक्खु के ही, भिक्खु द्वारा ही हमें दीक्षा दी। तो वो घटना को समझना होगा कि अगर हम एक अच्छा उपासक बनना चाहते तो शील, समाधि, प्रज्ञा का स्थान तो है ही है, और अगर हमारे शील, हमारी समाधि, हमारी प्रज्ञा भिक्खु संघ की ओर हमें प्रेरित नहीं कर रही है, हमें पुण्य करने की लालसा उत्पन्न नहीं करा के दे रही है, तो हम क्या कर रहे हैं कि हम सिर्फ एक शिक्षित व्यक्ति हो रहे हैं। और बाबा साहेब का जोर सिर्फ शिक्षित व्यक्ति पे नहीं है, क्योंकि बाबा साहब ने खुद अपने आ, कुछ आ, कुछ बच्चों को भेजा उन्होंने बाहर पढ़ने के लिए, पर हम जानते हैं कि उसमें से कितने ही लोग वापस आ पाए।
तो बाबा साहेब को अभिप्रेत जो उपासक है उसमें उस व्यक्ति को अपने कर्तव्य का भान पता होगा, विशेष रूप से सामाजिक कर्तव्य। पर मैं भले सामाजिक कर्तव्य शब्द इस्तेमाल कर रहा हूं, पर उसके मूल रूप से जो कर्तव्य रहेंगे वो धर्म के प्रति, कि मैं धर्म का कैसे बढ़ा सकता हूँ और धर्म में भी अपने भिक्षु संघ के प्रति मैं कैसे समर्पित हो सकता हूँ, क्योंकि समर्पण का भाव ही नहीं हो पा रहा है। क्योंकि मैं खुद नागपुर से हूँ, तो नागपुर में इतने गठ है, चाहे वो समता सैनिक दल हो, चाहे वो आरपीआई हो, या चाहे वो, क्योंकि नागपुर में बहुत विद्वान है, चाहे आपको आम्बेडकरिज्म जो, अ, आम्बेडकर साहित्य जिन्होंने बहुत पढ़ा है उसके भी कई विद्वान है, मानकर से लेकर कई, और जिन्होंने बौद्ध साहित्य पढ़ा है वो भी कई विद्वान पढ़े। पर ये जितने विद्वान हो रहे उतने ही क्या हो रहे हैं, धर्म को बांटने का, काटने का, छांटने का काम कर रहे हैं, पालन करने का, समर्पण का काम नहीं कर रहे हैं। तो बाबा साहेब का वही है कि समर्पण, क्योंकि बाबा साहेब सब देखे गए हैं, अभी बस इस, इस चक्के को आगे लेके जाना है, इस रथ को खींचना है। और रथ भी बाबा साहेब ने वो रथ भी तैयार करके हम सभी को दे दिया है। उस रथ में चक्के लगे हैं, सभी कुछ है, रथ पर रेडी है, बस हमें वो आगे बढ़ाना है। पर आगे बढ़ाने के लिए ताकत लगती है, जो एक साथ आके एक साथ जो खींचना पड़ता है वो एक साथ खींच के नहीं हो रहा। एक इंसान इधर खींच रहा है, एक इंसान उधर खींच रहा है और एक इंसान कहीं और खींच रहा है। वो मराठी, मराठी साहित्यकार थे ना अपने फुले देशपांडे, उन्होंने बहुत प्यारा कहा था कि ये महाराष्ट्र के लोग, ये महाराष्ट्र के चार लोग कभी भी एक दिशा में नहीं जा सकते, और अगर ये चार लोग एक दिशा में जा भी रहे होंगे तो किसी पांचवें व्यक्ति को अपने कंधे पे लेके शमशान जा रहे होंगे। ऐसी वाली बात हमारे साथ हो रही है। तो क्योंकि हम नेतृत्व की, नेतृत्व की कमान अपने हाथ में रखने की कोशिश कर रहे हैं, हमें जानना होगा कि बाबा साहब ने आखिर में इतना उनको नॉलेज होने पर भी उन्होंने चंद्रमणि भंते का साथ लिया, उन्होंने भदंत आनंद कौसल्यायन का साथ लिया और उन्हीं को आगे रख के कार्य किया है। तो मुझे लगता है कि सही में बाबा साहब को जो उपासक जो चाहिए होगा वो ये कि इस चक्के को आगे लेके जाने के लिए जो ताकत लगती है वो, क्योंकि हमारे पास नेतृत्व के लिए भिक्षु संघ है जिनको अच्छा ज्ञान है और जिनका समर्पण भी है, उनके वस्त्र, उनके बालों का त्याग, उनके घर का त्याग बताता है कि वो नेतृत्व कर सकते हैं, बस हमें उन्हें सौंपने की आवश्यकता है। तो मेरा यह मत है।
भंते भंते यश जी, आपके अनुसार इस समाज को किन उपासकों की जरूरत है? मतलब उनमें ऐसे कौन से कुछ गुण जो होने ही चाहिए आपके हिसाब से, क्योंकि आपने इतने सारे बुद्ध शासन मतलब देख रहे हैं आप इधर उधर, आपने इतना पढ़ा है अलग अलग जगह जाके, तो आपने आपका स्वयं का क्या अनुभव रहा है कि आपने हर जगह देखा, जो आपको पहले के जो बुद्ध शासन, जो बुद्ध के समय के जो उपासक थे उनमें और अभी के बौद्ध उपासकों में क्या फर्क है, इनमें क्या दूरी है?
पहले का और अभी का द- बताएंगे तो देखिए उपासक, मैं पहले और अभी में यही अंतर है। देखिए, पहले सीधा भगवान बुद्ध के शरण दिल से जाता था, सीधा धर्म के शरण जाता था, सीधा आर्य महासंघ के शरण जाता था और सील को दिल से पालन करता था। नक्षत्र के पीछे, ग्रह दोष के पीछे, बिल्ली रास्ता काट दिया, वो कर दिया, ऐसा कर दिया, मंगल अवमंगल इसके पीछे ऐसे भागने वाला नहीं था। ध- जो धर्म सुनता था वो धर्म में तुरंत पक जाता था, तुरंत प्रवेश करता था। पहले के लोग में मतलब में परित्राण पाठ आदि करके मंगल करता था, ना कि आरती उतार कर। पहले के लोग में पहले के लोग बताएंगे तो उ- उपासक बहुत विस्मित है। भगवान बुद्ध अ, जो धर्म जब देश में था, भारत देश में, इस हमारे देश में देखेंगे तो उस समय भिक्षु संघ देखने के बाद हाथ जोड़ लेता था, ऐसा साधु बोलता था। वो है हमारा इंडियन, वो हमारा देश है। पहले के लोग उपासक साधु संत देखकर, मतलब भिक्षु संघ को देखकर साधु बोलता था, बैठने के लिए आसन देता था, तुरंत दान देता था, कुछ भी खा रहा है तो। पहले का उसको बोलते हैं इंडियन। पहले के लोग भगवान को देखते ही हाथ का फूल को लेकर भगवान पे चढ़ाता था, वो है इंडियन, वो है ब- ब- मतलब शरण गया उपासक। पहले का लोग उपासक हाथ मतलब इ- इ- इतना इस हाथ से दान दिया है कि गिन नहीं सकते हैं, इतना भिक्षु संघ को सेवा किया गिन नहीं सकते हैं, इतना इतना भिक्षु का गुण गाए एक मुख से, भगवान बुद्ध का गुण गाए गिन नहीं सकते हैं। वो है उपासक। उनके दिल में भगवान बुद्ध रहता है, उनके दिल में श्री सद्धर्म रहता है, उनके दिल में आर्य महासंघ रहता है, बाकी दूसरा नहीं रहता है। अभी लोगों के दिल में शाहरुख खान, सलमान खान और हीरो हीरोइन है, धर्म नहीं है। अभी दिल में फिल्म है, मूवी है, धर्म नहीं है। अभी दिल में क्रिकेटर लोग है, धर्म नहीं है। अभी हम उपासकों से पूछते हैं कि मैं जैसे मैं भगवान पंचशील क्या है, हाँ पंचशील पंच, हाँ उपोसथ क्या, उपोसथ, हाँ उपोसथ ना करके बस। पंचशील क्या, हाँ, झूठ नहीं बोलना, हाँ चोरी नहीं करना, तीसरा याद नहीं आ रहा, चौथा ये पूरा गड़बड़, पंचशील भी पता नहीं। भगवान बुद्ध का नौ गुण बताएंगे, भगवान का इतिविसो आदि गुण क्या है, हाँ, मैं याद नहीं है कैसे है पता है, आप ही बता दीजिए ना। हम ही को बोलता है, हम ठीक है बता देते हैं। तो लोग भगवान का गुण नहीं जानता है, धर्म का गुण नहीं जानता है, संघ का गुण नहीं जानता है, सील क्या नहीं जानता है, पहला कदम ही कैसे चलना है धर्म में नहीं जानता है। तो उपासक कैसे उपासक कहलाएगा? एक पा, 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 पावरफुल, एक मजबूत, एक श्रेष्ठ, एक पवित्र उपासक कैसे कहलाएगा? नहीं, भग वो उपासक कहलाने का एक ही कारण, देखिए अभी हम उन्हीं लोग से पूछते हैं दस मूवी का नाम बताओ, अरे दस क्या, उसके जोड़कर एक और जीरो कर देगा, सौ बता देगा।
दस द, दस में दस क्रिकेट का क्रिकेटर का नाम बताओ, सौ बता देगा, विदेशों का भी बता देगा। हम लोग को बोलते हैं भंती श्रीलंका का ये है ना वो है ना, क्रिकेटर नाम बताता, हमें भी पता नहीं। तो विस्मित लगता है सुनकर कि यार ये वो सब याद है लोगों को, बाहरी बात याद है लोगों को, लेकिन जो अपने जो होना चाहिए दिल में उपासकों को वो याद नहीं है। अभी उपासक लोग पूछता है हमसे, बोलते हैं भंती भिक्षु संघ ऐसा है, भिक्षु संघ ऐसा है, वो ऐसा है, अपना भिक्षु संघ का गुण नहीं है, वो ऐसा नहीं, ठीक है गुण नहीं हो सकता है, राइट। बस कभी बात करता है क्या उपासक का ऐसा है, उपासक हम लोग ऐसा वैसा है, हम लोग को कोई रास्ता दिखाने वाला नहीं, हम लोग का कैसा कर्तव्य होना चाहिए, हम लोग कैसे उपासक की ओर जाना चाहिए, कोई नहीं पूछता। तो ये हम लोग को सबसे पहले भगवान बुद्ध बताएं, जो बुद्धं शरणं गतो होती, जो बुद्ध भगवान का दिल से गुणों को सोचते हुए शरण जाता है तो धम्मं शरणं गतो होती, धर्म का शरण जाता है दिल से, संघं शरणं गतो होती, संघ का शरण जाता है। तो वो युग पुरुष जो हमारे बाबा साहब अंबेडकर जी हैं, वो तो बहुत गौरवनीय है। वो भगवान को दिल से इज्जत करता था, दिल से शरण गया था, धर्म का दिल से शरण गया था, संघ का दिल से शरण गया था। कभी सुने कि हत्या किया, कभी सुने कि वो चोरी किया है, कभी कोई सुना है कि व्यभिचार किया, लड़की को छेड़ा है, कभी सुने झूठ नशा किया, दारू पी के गिरा हुआ था, कभी नहीं। कोई भी बोल दिया उंगली उठाकर। तो ऐसे महान में बाबा साहब अंबेडकर जी हम लोग को मिला, तो वो है एक पवित्र उपासक, एक उत-, वो, वो अपने ने-, में लोगों के साथ, और उपा-, बाबा साहब अंबेडकर जी का कहना था कि लोग तीसरन शरण जाकर शील पालन करते हुए लोगों को भी जो नहीं जानता उसको बताओ, उसको चलाओ, ले चलो धर्म के रास्ता पे, शील आचरण सिखाओ, शरण दो। लेकिन नहीं है, हम निंदा नहीं करेंगे, लेकिन ऐसा होना चाहिए उपासक। अभी देखिए हम बुद्ध शासन बाबा साहेब आंबेडकर जी जो बौद्धमय शासन में बौद्धमय बनाना चाहते हैं सामाजिक तौर तरीके के हिसाब से, कैसे बनाना चाहते थे, बाईस प्रतिज्ञा दी। अब देखिए बाईस प्रतिज्ञा में से सिर्फ करते हैं तो देखते हैं सिर्फ पहला कुछ जो चार पांच छह है उसके बाद विवाद, बाबा साहेब ये नहीं मानने के लिए बताए, बाबा साहेब वो नहीं करने के लिए बताए, ठीक है नहीं, वो, वो उसके अलावा और जोड़ता है अपना मन से, ये भी तो वैसा ही है, वो भी तो वैसा ही है, इससे मिलता जुलता ये भी है, करके जोड़ जोड़ के जो नहीं करना है उसके बारे में दिन बिता देता है, साल बिता देता है, पूरा जिंदगी बिता देता है, झगड़ा करके, लड़ाई करके, मार पीट करके, चिल्ला के, गरज कर। लेकिन बौद्ध में ऐसा नहीं बनता है, ऐसे शासन बचता नहीं है, ऐसे नहीं। थेरवाद बौद्ध में बनाना है तो बाबा साहेब का वही एम था, एक बुद्ध का युग आए, बुद्ध शासन एक ही है, दो नहीं। तो वो बुद्ध शासन वो युग आए, बाबा साहेब अंबेडकर जी को वो मानना था, इसलिए तो दस पारमिता बनाए, लोग पालन करो बताएं लोगों को। बाबा साहेब अंबेडकर जी को भारत बनाना था, मतलब दान देने वाला व्यक्ति बनाना था, सील सुरक्षा करने वाला व्यक्ति बनाना था, ये, अ, काम वासना से कुछ दिन के लिए निष्कर्म करके शील आदि उपोषण पालन करते हुए अरहंत जीवन बिताने का मन, जीवन बिताने वाला निष्कर्म प्रैक्टिस करने का, अ, बाबा साहेब का विचार था, अंबेडकर जी का। इसके बाद कुशल जो है उसको बढ़ाने के लिए, अकुशल दूर करने के लिए उनका विचार था। उसके बाद प्रज्ञा से, ज्ञान से, धर्म के अनुसार सोचने के लिए लोग बढ़े, ऐसा, ऐसा विचार था। इसको सहनशीलता, बाबा साहेब अंबेडकर जी जैसा सहनशीलता अभी खोज लीजिए, ये ब-, लोग जनता उपासक लोग हैं, तुरंत लगता है कोई घास में चिंगारी डाला जैसा, तुरंत जल जाता है, तुरंत उसक जाता है। बाबा साहेब अंबेडकर जी को कितना सहना पड़ा, कोई पत-, सब जानते बारे में भी नहीं समझता। बाबा साहेब अंबेडकर जी को ताकत नहीं था क्या? शरीर ताकत था, लेकिन बाबा साहेब अंबेडकर करुणा मैत्री से काम की। देखिए कहीं भी पानी नहीं दिया तो उसको गर्दन दाब के मारने नहीं गए, बैठने के लिए नहीं दिया तो कुछ आज हटा दिया तो अलग खाने के लिए दिया तो अरे तुम लोग ऐसा, हम बड़ा आदमी है, तुमको अभी गर्द खींच खींच के चलो जेल में डाल दे, ऐसे नहीं, सिस्टमेटिकली बुद्धिमानी रूप से काम किए। अरे गौरव उत्पन्न होता है उनके बारे में सुनकर देखकर, कितना महान थे। उनके हाथ में पावर रहते बारे में, ताकत रहते बारे में, दोनों सिस्टम रहते बारे में उनको दुख ना देकर एक समाज सुधारने के लिए, एक एकता, एक देश उन्नति के लिए बहुत काम किए। तो चूक यही हो रहा है, जो करना चाहिए उसके बारे में कोई बातचीत नहीं है, कोई ध्यान नहीं है, कोई सिस्टम नहीं है। जो नहीं करना चाहिए उसके बारे में दिन भर चर्चा है। सील पालन करना चाहिए, कोई चर्चा नहीं। अभी देखिए हम गए बड़ा बड़ा प्रोग्राम में, कहीं कहीं देखते हैं सुनते हैं, बताएंगे क्या आप जानते हैं म्यूजिकल शो है, स्पीच है, एक घंटा माला पहनाने में, एक घंटा गाने में, नाचने में बीत गया, प्रवचन पंद्रह मिनट का, क्या मन में जाएगा? इसलिए बाबा साहेब अंबेडकर जी देखिए जहां जाते थे स्पीच देते थे, धर्म का बात बताते थे। उस समय समाज ऐसा गिरा हुआ था तो समाज के बारे में ज्यादा एक नहीं, अभी समाज उठा हुआ है फिर भी उस चीज के बारे में एक लोग पीछे पड़ा हुआ है। अभी धर्म का आचरण करने में मेहनत करना चाहिए, वो कम है। तो वो देखकर हमें दुख ही आता है। अगर बाबा साहेब अंबेडकर जी में बौद्ध में बनाना चाहते तो सपना वो पूर्ण हो करके वो होगा में, में आचरण से, यही हम बोलना चाहते हैं। ठीक है।
बहुत बहुत साधुवाद भंते जी। भंते गुणानंद जी, मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि एक श्रेष्ठ उपासक की क्या जिम्मेदारी होती है समाज के तरफ और धर्म के तरफ, क्योंकि हमने उपासकों से तो बहुत सुन लिया कि भिक्षु ने ऐसा होना चाहिए, भिक्षु ने वैसा होना चाहिए, लेकिन मैं सुनना चाहूंगा कि एक भिक्षु का क्या पर्सपेक्टिव है, मतलब वह क्या चाहते हैं कि एक उपासक ने कैसा होना चाहिए।
हम्म।
जी, सबसे पहले तो ये समझना जरूरी है कि उपासक कौन होता है, ठीक है। क्योंकि उपासक की व्याख्या अगर समझ में नहीं आती है तो आदमी भटक जाता है, किसी को भी उपासक समझ लेता है, कभी कभी किसको महाउपासक भी बोलते हैं, बीच में कभी ले लेता भी है और बोलते क्या कर सकते हैं। तो बात ऐसे कि उपासक किसे कहते हैं समझना जरूरी है। उपासक उस व्यक्ति को कहते हैं जो व्यक्ति buddha buddha की शरण जाता है, धर्म की और संघ की शरण। लेकिन आश्चर्य में बात यह होती है कि buddha को जब समझ लेता है, शरण लेता है ना, तो ऐसे ही नहीं लेता है, मतलब आंख बंद करके ऐसा नहीं लेता है। जब भी पूरा त्रिपिटक पढ़ने के बाद जो लोग भी buddha को शरण गए, उन शरण जाने की एक एक क्या होती है, एक विधि थी, एक उसको एक अवबोध था, अंडरस्टैंडिंग थी। जैसे कोई व्यक्ति बहुत सालों से भटक रहा है कोई मुक्ति के रास्ते या कोई सुखी बनने के लिए खोज रहा है, इधर खोज रहा है, उधर खोज रहा है, रास्ता नहीं मिल रहा है, बहुत भटक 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 कर जब थक जाता है, तो ऐसे भटके हुए को किसी ने सही रास्ता बता दे, ठीक है। और बहुत सारी चीज खोज रहा है अंधेरी अंधेरी दुनिया में, अंधेरी जगह पर खोज रहा है कैसे कोई व्यक्ति, और किसी ने तेल का दिया जलाया हो, जैसे आंख वाला आदमी उन चीजों को देख सकता है, है ना। तो ये सारी चीजें उसको एक अवबोध की तरह होती है। जब भगवान का धर्म श्रवण करता है और उसको वही समझ में आता है कि जैसे कोई भटका हुआ आदमी है और उस भटके हुए आदमी को किसी ने सही रास्ता बताया है, उसी प्रकार कहते हैं भगवान आपने हमें ये धर्म का ज्ञान दिया है। जैसे कोई अंधेरे जगह पर कोई व्यक्ति कोई चीजों को टटोल रहा हो और उस जगह पर किसी ने तेल का दिया जलाया हो और आंख वाला आदमी जैसे साफ सभी चीजों को देख सकता है, उसी प्रकार से मैं इन सभी धर्म को, इन सभी भगवान buddha धर्म को समझ रहा हूँ, देख रहा हूँ। इस तरह से उसको अवबोध हो जाता है। जैसे कोई ढकी हुई चीज हो, किसी ने खुली कर दे, है ना। तो इस तरह से आप अपने अंदर से आवाज आकर जब उसको अंडरस्टैंडिंग अवबोध होकर जब वो buddha को समझता था, धर्म को और संघ को समझता था, तो इस श्रद्धा में आ जाता है। और श्रद्धा के साथ में जब बुद्धं शरणं गच्छामि कहता है तो वो आदमी कहलाता भगवान का श्रावक, ठीक है, भगवान का उपासक। तो पहले ये समझना जरूरी। तो आजकल के लोग पहले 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 जो छोटे से भटके थे और भटक जाते हैं और फिर भी कहते हैं बुद्धं शरणं गच्छामि। वो बुद्धं शरणं गच्छामि शरण नहीं मिलती है। भटके हुए को सही रास्ता मिलना यानी कि buddha की शरण मिलना।
जैसे अंधेरी चीजों, अंधेरी जगह पर बहुत सारी चीजें हम ढूंढ रहे हैं लेकिन हमें नहीं दिखाई दे रही है, तो वहां अगर किसी ने ज्ञान का प्रकाश, अगर वहां अगर तेल का दिया जलाया तो हम आंखें वाले व्यक्ति से देख लेते हैं। तो वैसे हमने धर्म के सभी अंग को हम जब देख रहे हैं तब व्यक्ति कहता है धम्मं शरणं गच्छामि। तो इस तरह से अवबोध के साथ जो शरण लिया हुआ व्यक्ति होता है वो उपासक है। तो जैसे अब मैं बाबा साहब के दृष्टि से अगर यूं भी कहूंगा तो भगवान के समय में जैसे लोग उपासक बने थे वही बाबा साहब को सबसे प्रिय थे। अभी नए से कल्पना करने की जरूरत नहीं है कि बाबा साहब को ऐसे भी प्रिय हो सकते हैं, लेकिन बाबा साहब ने एक जिम्मेदारी दी थी उपासकों पर। क्या दी थी कि मैंने ये जो आप लोगों को ये धर्म दिया है तो जिम्मेदारी दे रहा हूँ। तो जिम्मेदारी बाबा साहब को उपासक वे वैसे उपासक प्रिय थे जो उपासक इस जिम्मेदारी को निभाने वाले थे, निभाने वाले बनेंगे, ऐसे बाबा साहब को प्रिय थे। और बाबा साहब ने ये भी कहा था कि अगर ये जिम्मेदारी निभाना अगर नहीं आता है तो जहां तक है उतने ही रहो, उसे और, और पीछे नहीं ले जाना है, ठीक है, मतलब और पीछे पीछे नहीं जाना है। लेकिन बात समझ में नहीं आती कि पीछे ले जाना क्या होता है। लोग अगर भगवान की निंदा कर रहे हैं तो पहले भगवान के, भगवान अच्छे हैं करके जब शरण लेते, बुद्धं शरणं गच्छामि बोल रहे हैं। आज कितने सारे ऐसे लोग हैं, खास करके महाराष्ट्र के लोग, बुद्धं शरणं गच्छामि बोलते हैं लेकिन बुद्ध में जो बात है वो नहीं स्वीकार करते, है ना। तो वो पीछे ले जा रहे हैं। उनकी पहले तो कम से कम शरण तो ली है, लेकिन वो भी शरण छूट रही है। क्यों? क्योंकि शरण स्थिर नहीं हो सकती है। शरण उसी व्यक्ति को मिलती है जो व्यक्ति धर्म में अपने आप को सुदांत बनाता है। जो व्यक्ति धर्म का रास्ता छोड़ देता है, जो व्यक्ति तीन रत्नों का गौरव करना छोड़ देता है, उसका उपासक का तो भाव छूट जाता है, वो अपने आप को पीछे ले जा रहा है, तो फिर आगे जाने की तो बहुत दूर की बात है। तो बाबा साहब को वैसे उपासक प्रिय थे जो लोग स्वयं तो धर्म का आचरण करते हैं, धर्म का जीवन जीते हैं, लेकिन दूसरों को भी ये बुद्ध वाणी बताने के लिए मतलब प्रयास करते हैं, है ना। बाबा साहब ने ऐसा भी कहा था कि अभी आप लोगों को तीन रत्नों की शरण मिली है, तो आप लोगों ने दूसरों को भी ये तीन रत्नों की शरण, मतलब लोग दूसरों को भी मिले, इसके लिए प्रयास करना चाहिए। ऐसे उपासक बाबा साहब को प्रिय थे। और बाबा साहब ने ये अनुमति भी दी थी कि आप अभी आपको तीन रत्नों की शरण मिली है, आप दूसरों को भी दे सकते हैं, लेकिन कैसे देंगे? मैंने आ, आज तो पता नहीं, लेकिन हम बचपन में जब भंते जी थे तो हमने ऐसे बहुत सारे लोग देखे जो आ, लोगों को अपने धर्म में बनाए रखने के लिए क्या करते थे, दूसरे धर्म के जो भी कोई व्यक्ति अपना आदमी जो आप दूसरे धर्म के किसी देवताओं को मानता है तो उसके घर में जबरदस्त जाकर उसको निकाल कर फेंक देते थे और समझते थे कि ये धर्म का प्रचार है। तो ये अलग अलग तरीके हमने हमने उस जमाने में भी देखे हैं। ठीक है, तो आज पंद्रह साल से पहले की बात है, लेकिन धीरे धीरे समझ में आया कि इससे नहीं होता है, अंधेरे से लड़ने से अंधेरा दूर नहीं होता है। बस मामूली सी बात है कि अगर तेल का जैसे दिया जलाए अंधेरा दूर हो जाता है। ये आसानी सी बात समझ में नहीं आ रही थी। ठीक है, तो लोगों को मिथ्या रास्ते से भटके हुए रास्ते रास्ते से भटक भटक गए हैं, अभी उसको सही रास्ता दिखाए, वो सही डेस्टिनेशन डेस्टिनेशन पर पहुंच ही जाएंगे। ठीक है, तो ऐसे उपासक बाबा साहब को प्रिय थे। बाबा साहब ने समझो जो भी समझो लोगों को धर्म दिया है और बाबा साहब ने ये सारे काम भी लोगों के लिए किए हैं, तो बाबा साहब के कार्य में भी वो बात झलकती है कि बाबा साहब ने केवल अपने लिए सीमित नहीं रखा, अपने उस खुद भगवान का धर्म अपनाया है, यानी कि तीन रत्नों की शरण ग्रहण की, पंचशील लिया या जो भी धर्म का जीवन जिया, इतना से सीमित नहीं रखा, दूसरों को भी दिया। और जो व्यक्ति इस तरह का उपासक बनता है तो उसके भीतर एक स्वाभाविक रूप से एक भावना जागती है, उसे कहते हैं दसन कामो शीलवतो। वो व्यक्ति सत्पुरुष को देखने की इच्छा करता है। ये उपासकों का एक कर्तव्य है और बाबा साहब को ऐसे उपासक ही प्रिय थे। लेकिन आज लोगों को पसंद नहीं है। जैसे कि अगर कोई व्यक्ति शीलवान व्यक्ति है और उनके दर्शन हेतु कोई जा रहा है तो उनको पसंद नहीं आता है, है ना। तो आ, ये उपासकों का स्वभाव नहीं है, तो हमें उसके बस चेंज करना होगा। तो भगवान के समय में जिस तरह से सम्यक मार्ग धर्म के मार्ग पर आकर तीन रत्नों की शरण ग्रहण करता हुआ जैसा उपासक था, वैसा ही उपासक बाबा साहब को प्रिय था। और ऐसा उपासक आज भी अगर बनता है तब भी बाबा साहब का सपना पूरा है, पूरा है। जरूरी नहीं है कि सौ में से सौ लोग ही मतलब इस प्रकार के बने, अगर उसमें से कुछ लोग भी बने तब भी बाबा साहब का सपना सफल ही है। सब ऐसा।
साधु साधु भंते जी। अगला जो मेरा प्रश्न है वो काफी सरल है, समाज का प्रश्न है कि धर्म की क्या आवश्यकता है और धर्म में भी बौद्ध धर्म की क्या आवश्यकता है, क्योंकि बाबा साहेब ने हमको बौद्ध धर्म ही इतने धर्म इतने प्रांतों में से चुनाव क्यों किया। मैं सब आप तीनों से जानना चाहूंगा कि धर्म क्यों और फिर बौद्ध धर्म ही क्यों। तो शुरुआत करते हैं भंते यश से।
क्या? हम्म।
हाँ मतलब मेरा प्रश्न है कि समाज में एक बड़ा ही प्रचलित प्रश्न है कि धर्म की क्या आवश्यकता है और धर्म में भी बौद्ध धर्म की क्या आवश्यकता है, क्योंकि बाबा साहेब तो इतने पढ़े लिखे थे, वो तो कुछ भी कोई भी एक अगर हमको कोई भी एक नेतृत्व देते, जैसे हमें साम्यवाद दे देते तो हम मान लेते, लेकिन बाबा साहेब ने बौद्ध धर्म ही क्यों चुना इतना अध्ययन करने के बाद?
फिर से पूछिए। हम्म। क्योंकि बौद्ध धर्म ही अ, सबसे, क्यों भगवान बाबा साहेब अंबेडकर जी बचपन से ही बौद्ध धर्म पढ़े थे। बचपन से ही कोई टीचर उनको किताब दिया था, वो पढ़े थे, फिर सीखे थे, सीखते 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 वो बौद्ध धर्म अपनाने से पहले त्रिपिटक पूरी तरह पढ़ चुके थे और दूसरे ग्रंथ भी पढ़ चुके थे और बहुत बहुत कुछ पढ़ चुके थे। तो उनको, क्योंकि एक लोगों को एक चीज हटाने से दूसरा चीज कुछ प्रैक्टिस, और पहली बात कि बौद्ध धर्म एक कोई धर्म नहीं है, जीवन अ, अमल जीवन में उतार कर उसको ले जाने के लिए एक रास्ता है, एक शांति का, एक सुख का, एक कल्याण का मार्ग है। तो वो देखिए, अगर ब- ब- बौद्ध धर्म एक अकालिक है, एक अंधविश्वास नहीं कि आंख बंद करके सिर्फ मानो मानो अंधभक्ति करके मानो अगला जन्म में सब मिल जाएगा, ये सिर्फ नहीं बताया जाता। इस जन्म में फल देखने को मिलेगा, इस जन्म में आप देख सकते हैं क्या क्या लाभ है। तो सबसे पहले अगर असली में बाबा साहेब अंबेडकर जी यहाँ होते तो, हैं, बाबा साहेब अंबेडकर जी होते तो सबसे पहले डांटते सब लोग को। हम वो बोलते हैं, डांटते हैं कि तुम लोग क्या कर रहा है, क्या कर रहा है करके हंस के प्यार से डांटते। तो समझना चाहिए कि मतलब एक अकालिक धर्म है बाबा साहेब अंबेडकर जी जो बौद्ध धर्म दिए, करुणा से, मैत्री से, एकता से रहने के लिए, एक शांति से रहने के लिए, एक सुखपूर्वक रहने के लिए, एक भेद भेद और क्या बोलते हैं, भेदभाव के बिना रह रह सके और उसको प्रैक्टिस करते हुए इस जीवन और संस, अगले जीवन, संसार जीवन सुखी बना सके, वो है बौद्ध धर्म। तो वो बौद्ध धर्म जैसे में उनको भगवान बाबा साहेब अंबेडकर जी आर्य अष्टांगिक मार्ग दी, बाईस प्रतिज्ञा में हम लोग देखते हैं, तो उसमें कितने लोग जानते हैं आर्य अष्टांगिक मार्ग, बताइए? बहुत कम लोग, बहुत कम लोग। तो वो हम लोग समझना चाहिए आर्य अष्टांग है, सम्मा दृष्टि क्या है, सम्मा संकल्प क्या है, कोई नहीं जानता है। बाबा साहेब अंबेडकर जी प्रज्ञा, शील, करुणा, मैत्री और एकता के बारे में, अ, प्रतिज्ञा में बताएं, ठीक है। इस ये बौद्ध धर्म का ही मतलब थेरवाद धर्म का ही एक अंश है, ठीक है। तो ये बताएं लोगों को करने के लिए, या इसीलिए तो दिए लोगों को सम एकता में रह सके, धर्म पालन करते सुख से रह सके। लेकिन कितना लोग करुणा का अर्थ जानता है, करुणा समझता है, बोलता है अन्याय होने पे उसको काट दो, कोई पाप नहीं है, यह है करुणा। कुछ थोड़ा मिस्टेक हो गया तो उसको गिरा दो, क्षमा नहीं करो, वो है करुणा। हाँ समझना। सील क्या है? जब कोई पैक बना के दे पी ले, हम नहीं ना पी रहे हैं, कोई बना के दे रहा है, वो है सील। जो बात बात पे झूठ बोले, कोई लड़की बुलाए तो साथ में चला जाए, कुछ सामान हाथ में आए तो तुरंत पॉकेट में डाल दे, तो वो है सील। वो है एक, एकता। एक दूसरे में हम गांव गए प्रवचन के लिए, तो इस गांव में, एक गांव में ही दस ग्रुप है, दसों ग्रुप में दस दिशा में है, दस दिशा मतलब एक दूसरे से बात नहीं है, तो वो है एकता। तो हम लोग समझना चाहिए बाबा साहेब अंबेडकर जी आचरण के बारे में। मुश्किल है ठीक है एकता में रहना, जितना भी रह रहा है तो कम से कम धर्म का पालन कर। सबसे पहले जैसे मैं बाबा साहेब अंबेडकर जी मैं बच्चों लोग को संस्कार के लिए दूसरा कोई धर्म नहीं है बा- बुद्ध धर्म के अलावा। कि बाबा साहेब अंबेडकर जी को बहुत सारे धर्म में आने के लिए लोग पैसा दिया, ये, ये किया, प्रेरित किया, तो बाबा साहेब अंबेडकर बुद्धू नहीं थे। आजकल कोई होता ना तो तुरंत परिवर्तन हो जाता दस रुपया के चलते। लेकिन बाबा साहेब अंबेडकर जी दिमाग वाला थे, प्रज्ञावान थे, बुद्धिमान थे, ज्ञानी थे, दूर देखने वाले थे, दूरदर्शी थे। तो वो हमेशा जो लोगों को कल्याण हो सके, अपना परिवार को नहीं देखे, अपना शरीर को नहीं देखे, अपना सुख को नहीं देखे, समाज को देखे, देश को देखे। बाबा साहेब अंबेडकर जी मतलब देखेंगे तो इस देश का उद्धार नहीं है। आजकल दुनिया के लोग देश का उद्धार है, देश का भी उद्धार है, बाबा साहेब अंबेडकर जी पर भी उद्धार है। क्योंकि वो जो बताए वो नहीं कर रहा, जो दिए वो नहीं कर रहा, वो खा रहा है लेकिन कर नहीं रहा है। खाना जिनसे मिल रहा है देश से, बाबा साहेब से, उनके प्रति जो कृतज्ञता चुकाना चाहिए, जो धर्म का आचरण करना चाहिए, कम से कम अपने को छोड़कर उनके प्रति इज्जत के लिए, देश को बढ़ बढ़ने के लिए, उन्नति के लिए, इस देश के वासी हम, इस देश को गौरव के लिए, इज्जत के लिए, सम्मान के लिए, ये बुद्ध शासन के लिए कम से कम जो हम लोग जो ना उठ उठकर खड़ा हुए इसके कारण, तो कुछ भी नहीं है। तो वही हम लोग समझना चाहिए कि अगर बाबा साहेब अंबेडकर जी होते तो, तो उ- उस समय के अनुसार हम लोग देखना चाहिए। देखिए उस समय एक प्रॉब्लम था, बहुत लोग गिरा हुआ था, बहुत सारे लोग गिरा हुआ तो दुख में था, तो उसको दुख से उठाने का काम की और रास्ता दिखाएं। वो बात हम लोग समझना चाहिए। ये रास्ता दिखा रही खजाना है, तुमको अभी बाहर निकाल दी, खजाना खाकर इस्तेमाल करो लेकर, लेकिन लोग समझते नहीं है।
लोग कुछ कीमत नहीं समझता है। एकता में रहने के लिए, एकता में रह के मिलजुल कर रहने के लिए बताएं। नया बात लोग जोड़ रहा है धर्म में, जो बात है उसको नहीं प्रैक्टिस कर रहा है, ये हमेशा पतन का कारण बनता है। इसके बाद बड़े बूढ़े लोग को इज्जत नहीं है, माँ पिताजी को कोई इज्जत नहीं है, अनाथ वृद्धाश्रम खुल रहा है। बाबा साहेब आंबेडकर जी होते तो सादा सीधा बैन करते उस सब चीज पे। तो बुद्ध धर्म में ये नहीं है, लेकिन बुद्ध धर्म हम लोग को दिए, करना क्या है पता नहीं। तो बाबा साहेब आंबेडकर जी होते तो कुलवान स्त्री को उनको स्थान दी, तो वो कुलवान स्त्री को में कष्ट ना हो, सुविधा मिले करके उनके लिए कार्य किए। अभी क्या हो रहा है, इसीलिए हम लोग और तथा गुणवान लोगों को बाबा साहेब आंबेडकर जी सुविधा दिए, और सुविधा देने के लिए विदेशों से मंगवाना चाहिए जो शीलवान गुणवान अच्छे लोग हैं देश के लिए। ऐसा है तो देश प्रोग्रेस करता है, शीलवान गुणवान को स्थान देता है, कोई जगह देता है, इज्जत देता है, उनको सम्मान देता है, उनको रहने का सुविधा देता है, उन लोग आगे बढ़ता है, उन लोग समझता है बात को। तो वो है बुद्ध धर्म देने का एक कारण है बाबा साहेब आंबेडकर जी का। हम देखते हैं कि ये धर्म ही एकमात्र लोगों को है जो शांति दे सकता है, सुख दे सकता है, कल्याण कर सकता है और में आगे बढ़ा सकता है। बुराई को हटाकर धर्म में लाने का बुद्ध धर्म के अलावा दूसरा कोई चीज नहीं है। ये मेरा कहना है। ठीक है,
आप बताइए, आपसे सुनना चाहेंगे हम आज।
हम भी एक बार लास्ट।
बताइए।
जो दो प्रश्न तुमने जो पूछा है कि धर्म की आवश्यकता क्यों है और दूसरा कि बौद्ध धर्म ही क्यों। देखिए, बाबा साहब ने एक, बाबा साहब नहीं, बाबा साहब के शब्दों में कोट है जिस प्रकार वो कार्ल मार्क्स को काउंटर करते हुए कह रहे थे कि कार्ल मार्क्स को ऐसा लगता था कि अर्थ ही, पैसा ही, इकोनॉमिक इकोनॉमी एक ऐसी पावर है जिसके द्वारा एक राज्य को चलाया जा सकता है और सत्ता में आया जा सकता है। पर बाबा साहब कहते हैं कि भारत इस बात का साक्षी है कि अगर अर्थ से भी ज्यादा ताकतवर क्या रहा है, धर्म रहा है। भारत के इतिहास में धर्म ने ही शुरुआत से लेकर अंत तक आज तक क्या लाई है, क्रांति लाई। यहाँ तक कि वेस्ट में भी वैसा ही हुआ है। हम देखते हैं किस प्रकार पोप द्वारा रिवॉल्यूशन आई है, पोप की पावर को फिर कम पड़ना करना पड़ा। वेस्ट में भी किस प्रकार किंग्स को, वहां के राजाओं को ईश्वर का प्रतिनिधित्व करके बताया गया है। तो ये कहीं ना कहीं है कि धर्म के द्वारा जो परिवर्तन है और जो क्रांति है बहुत आसानी से आ जाती है। विश्व का ऐसा कोई संस्था या ऐसी कोई ऑर्गेनाइज्ड ऑर्गेनाइजेशन नहीं होंगी जो मरने और मारने के लिए तैयार हो सकती है, पर धर्म के लिए व्यक्ति मरने और मारने के लिए भी तैयार हो सकता है, क्योंकि धर्म ही अप्पू समान है कार्ल मार्क्स के अनुसार। तो यह बात हम सभी जानते हैं कि धर्म जो परिवर्तन ला सकता है, उसमें परिवर्तन लाने जो शक्ति है वो ऐसे किसी संस्था में नहीं हो सकती, क्योंकि धर्म समाज को भी, समाज में भी कार्य करता है, धर्म संस्कृति प्रदान करने का कार्य करता है, कई सारे रिचुअल्स, कस्टम्स धर्म जो थोप देता है, धर्म जो लाद देता है, उसको पीढ़ी दर पीढ़ी हटाना बहुत हो जाता है, कठिन हो जाता है। तो धर्म एक बहुत ताकतवर है। और अगर कानून जो होता है, जिसे हम कहते हैं कानून, जो पॉलिटिक्स, ये जो ये जो बड़ी बड़ी इंस्टीट्यूशन है, पॉलिटिक्स, इकोनॉमिक और, और लॉ, ये कैसा है कि समाज में मोटे पैमाने पे काम करते हैं, मैक्रो लेवल पे काम करते हैं। पर ये तो माइक्रो लेवल जो था सोसाइटी, एकदम एकदम माइन्यूट लेवल पे जो काम करता है वो धर्म काम करता है, व्यक्ति के अंदर भी, व्यक्ति के बाहर भी। एक बहुत ही, तो धर्म इसलिए आवश्यक होता है क्योंकि धर्म बारीक लेवल पे भी काम करता है, व्यक्ति को धर्म डरा भी सकता है और आने वाली पीढ़ी को बिना बिना चेतन स्वरूप में, अवचेतन स्वरूप में भी क्या करता है, काम करता है। तो इसलिए धर्म की तो आवश्यकता है, धर्म कभी इंसान से छूट नहीं सकता, व्यक्ति कितना भी आधुनिक आधुनिक क्यों ना हो जाए। क्योंकि जब मेरा खुद का साइकोलॉजी का मेरा थीसिस लिखना था तो मेरी उससे भी रिसर्च थी कितने लोग धार्मिक है, तो मुझे लगा आज के समय में तो बहुत कम लोग धार्मिक होंगे। बट मैंने जब रिसर्च किया तो मेरे रिसर्च के बाद और बाकी लोगों ने भी जब रिसर्च किया, वर्ल्ड में तो रिसर्च हुई, तो कम से कम सिक्सटी टू एटी परसेंट लोग रिलीजियस है आज की इस दौर में भी। और समाज कितना भी क्यों ना बढ़ जाए, कितना भी आधुनिक क्यों ना हो जाए, हम कितने भी हाईटेक किसी और ग्रह पे भी रहने के लिए क्यों ना चले जाए, धर्म तब भी मौजूद रहेगा। आप धर्म को उखाड़ बिल्कुल भी नहीं सकते कि धर्म की उत्पत्ति तब से हुई है जब मानव सभ्य भी नहीं था, तो धर्म को अलग नहीं कर सकते। और धर्म सबसे अच्छी और सबसे असरदार दवा है इस्तेमाल करने के लिए। तो बाबा साहेब और भारतीय संस्कृति में तो हर चीज धर्म से उत्पत्ति हुई है, यहाँ पे हर चीज की यहाँ पे धर्म से उत्पत्ति और धर्म ही सब कुछ देखने के लिए मिलता है। तो भारत में धर्म को अलग नहीं कर सकते। और भारत की जाति प्रथा को खत्म करना था कि बाबा साहेब एक प्रश्न उठाते हैं ना कि ऐसा नहीं कि जाति परंपरा, जातिवाद ये सिर्फ भारत में ही था, जातिवाद विश्व के कई सारे देशों में था, कई सारे राष्ट्रों में था, पर समय के रहते बाकी राष्ट्रों से खत्म हो गया। पर भारत में से खत्म क्यों नहीं हो गया? क्योंकि यहाँ यहाँ पे जातियों को धर्म से ताकत मिलती थी, धर्म से ज्यादा। तो जब धर्म इस चीज को खत्म करता है, इसलिए बाबा समझे कि धर्म एक सबसे अच्छा उपाय है, इसलिए बाबा साहब ने धर्म को दिया। अब धर्म में बौद्ध धर्म ही क्यों? क्योंकि उसके कई सारे कारण हैं। सबसे पहली बात जो यहाँ पे यहाँ पे बुद्ध ने मानव और मानव के दुख की बात किया है। ज्यादातर विश्व के ज्यादातर संप्रदायों में, ज्यादातर पंथों में, धर्मों में मानव और मानव के दुखों की चर्चा कम की गई है, है ना। उसमें भी मानवीय दुख को मानवीय मन की उत्पत्ति बताई गई है, किसी ईश्वरकृत या कोई परकृत नहीं बताया गया है, है ना। और यहाँ पे तीसरी बात जो सबसे इंपॉर्टेंट होती है कि यहाँ पे व्यक्ति को स्वतंत्रता, कि व्यक्ति अपने कर्मों के लिए स्वतंत्र है और उसके जो वो दुख भोग रहा है उस दुख को भी दूर करने के लिए स्वतंत्र है। कई सारे धर्मों में क्या होता है कि तो व्यक्ति की स्वतंत्रता उसको होती नहीं है। चलो कुछ धर्मों में व्यक्ति को उसकी स्वतंत्रता तो, तो है, पर क्या हो पाता है कि उसको अपने दुखों से मुक्ति के लिए स्वतंत्रता नहीं होती है। क्योंकि कैसा धर्मों में कहा जाता है, स्पेशल ईश्वर ईश्वरवादी धर्मों में, कि तो तुम्हें खुदा ने दी है, तुम्हें ईश्वर द्वारा फिर तुम्हें भोगना ही पड़ेगा, उसकी कृपा से तुम दुख से दूर हो सकते हो। और बुद्धिज्म में जो कहा गया कि आप अपने कर्मों द्वारा, तो जो सबसे इंपॉर्टेंट जो पहलू देखने का है कर्मवाद। जिस माने बाकी विश्व के सभी धर्मों में जो स्थान उनके धर्म ग्रंथ के पुस्तक धर्म ग्रंथ को है, ईश्वर को है, यहाँ पे बुद्धिज्म में वो स्थान व्यक्ति के कर्मों को है। और कर्म ये सिद्धांत कई सारे मानवीय, सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक समस्याओं को दूर करने का सामर्थ्य रखता है। या फिर जब कार्ल मार्क्स जब टीका टिप्पणी करता है धर्म पे इस बात को लेके कि धर्म ही अप्पू की गोली है, तो इसलिए भी करता है क्योंकि वहां कहीं ना कहीं क्रिश्चियनिटी ने भी ये बात ये बताया था कि देखो स्वर्ग तो गरीबों के लिए रखा है। तो कार्ल मार्क्स ने देखा अरे बाबा ये तो गरीब रहना सिखा रहा है इंसान को, मतलब कहीं ना कहीं कर्म की स्वतंत्रता नहीं बता रहा है। इसके अलावा विश्व के कई सारे धर्मों में है, पर बुद्धिज्म में जो है कि कर्म की स्वतंत्रता जो बताई गई है, इसके कारण से आप अपने जाति, भले ही आप, आप आपको आ, आप, आप, आप शुद्ध बन के पैदा हुए, आप अछूत बन के पैदा हुए, आपके हाथ में नहीं था, पर आप इससे निकल सकते हैं अगर आप कर्म अवश्य करते हैं। तो ये जी कर्म के द्वारा आप समाज में समता स्थापित कर सकते हैं, कर्म के द्वारा आप गरीबी से अमीर हो सकते हैं, कर्म के द्वारा आप जाति व्यवस्था से हट सकते हैं, कर्म के द्वारा आप मानव को मानवीय रूप में देख सकते हैं और अपने दुख को दूर कर दुख को दूर कर सकते हैं। किसी पराये व्यक्ति के सामने हाथ फैलाने की जरूरत नहीं। बाबा साहब हमेशा ये कहते हैं कि तुम अपना सहारा खुद बनो ना। उन्होंने लाठी भी क्यों ली अपने हाथ में कि किसी और का सहारा ना रहना पड़े। तो जो कर्मवादी बुद्ध जो कर्मवादी शिक्षा थी उसके कारण बाबा साहब ने बुद्धिज्म को लिया। दूसरी जो सबसे इंपॉर्टेंट बात जो मैंने देखा है कि बाबा साहब ने पूरे इतिहास से एक बात बड़ी गौर की कि ऐसा नहीं कि भारत में बौद्ध धर्म, भारत में कई सारे धर्म हुए थे, पर बाबा साहब ने ये देखा कि कौन सा ऐसा भारतीय संस्कृति से कौन सा धर्म हो सकता है तो जाजो जाति व्यवस्था को हटा सकता है। तो बाबा साहब ने पूरे इतिहास में मुआयना करने और बाबा साहब को पता चला कि जब जब भारत में बौद्ध धर्म का उगम हुआ है या जब जब बौद्ध धर्म मजबूत हुआ है, तब तब भारत में जाति व्यवस्था क्या हुई है, एकदम कमजोर होती आई है। तो बाबा साहब ने ये बात पकड़ ली इतिहास से, इसलिए बाबा साहब ने कहा कि जिन, जिन लोगों को अपना इतिहास पता नहीं वो इतिहास बना नहीं सकता। तो इतिहास में ये देख ली कि जब जब बौद्ध धर्म उगम को आएगा तब तब क्या होगा, जाति व्यवस्था कम होंगी। बाकी किसी ऐसा नहीं, कई सारे धर्म में सिख धर्म के द्वारा भी जाति व्यवस्था अच्छा प्रहार हुआ, जैन धर्मों ने भी अच्छा प्रहार किया जातिवाद पे, पर वो जो प्रभाव देखना चाहिए था, वो जो प्रभाव मिलना चाहिए था, वो सिर्फ बुद्ध द्वारा देखने के लिए मिला। इसलिए फिर क्या बाबा साहब ने बुद्धिज्म को ही चूज किया। ये सबसे उसका महत्वपूर्ण कारण। तो बाबा साहब भी वही कहते हैं ना कि भारतीय इतिहास और कुछ नहीं, क्रांति प्रतिक्रांति है, है ना। तो बुद्ध के उगम के, बुद्ध की शिक्षाओं को रोकने के लिए ही प्रतिक्रांतियां हुई है। बाबा साहब ने इसलिए इसी बात को उठा के बौद्ध धर्म लोग के आगे में रखा, मुझे यह लगता है।
गुणानंद जी, अब हो गया, अब आप अपना मत बताइए भंते।
जी। <clears throat> आ, देखा जाए तो बाबा साहब ने इससे पहले ही आ, बहुत सारे संप्रदायों के धर्म के आ, जो भी फिलोसॉफिकल पार्ट है या जो भी सामाजिक व्यवस्था है वो सारी चीजें पढ़ ली थी। ओके। और आश्चर्य में बात ये थी कि बाबा साहब ने जब आ, आ, मतलब संविधान भी लिखा तो संविधान लिखते समय में भी बाबा साहब ने साठ संविधानों के रेफरेंस लिए थे अपने संविधान बनाने, और पढ़ा तो उससे भी ज्यादा। ठीक है, मतलब बहुत सारी ऐसे मतलब बातें थी। तो उन्होंने पहले से ही वो ज्ञान करा, मतलब उनको ज्ञान हुआ था। और इस तरह का उन्होंने जब ज्ञान लिया और ज्ञान के साथ में समझते हुए उन्होंने देखा कि उस समय की जो सामाजिक स्थिति थी, लोगों के दुख दर्द थे, विषमता थी और बहुत सारे प्रश्न थे, है ना। तो सारे प्रश्नों पर एक ही उत्तर उनको दिखाई दे रहा था, वो था बौद्ध धर्म। ठीक है। और इस कारण से उन्होंने बौद्ध धर्म अपनाने के लिए मतलब घोषणा की। लेकिन घोषणा तो की है, लेकिन उसको ऐसे ही मतलब आ, मतलब मन में आया इसलिए मैंने ले लिया, लोगों को दे दिया, ऐसा नहीं है। उसके बाद उन्होंने करीब करीब पंद्रह सत्रह साल तक मतलब बहुत गहराइयों से अध्ययन किया। आ, खास करके मतलब त्रिपिटक का जो भी है बहुत सारा आ, सूत्र पिटक आदि का बहुत अच्छे से अध्ययन किया उन्होंने। और उसके बाद में उन्होंने बहुत सारे चीजें जानने के बाद उनको लगा कि भगवान बुद्ध के बारे में लो इस तरह की बातें हैं, लोगों को भी आ, समझानी चाहिए। तब जाकर आ, बाबा साहब ने आ, लोगों को करीब मुझे लगता है 1950 के बाद आ, बाबा भगवान बुद्ध के जीवन पर ही उन्होंने बहुत सारे मतलब भाषण दिए। और उन्नीस से उन्नीस सौ समझो 1951 या उससे करीब करीब उन्होंने कहा था कि मेरा समग्र जीवन बुद्ध धर्म के लिए ही, यानी कि मानव सेवा के लिए, है ना। और उनके कार्य में यही दिखा देता, उनकी करुणा, उनकी मैत्री जो भी है, उनका जो भी कार्य था वो वैश्विक रूप से, सार्वजनिक रूप से प्रकट हो रहा था। उन्होंने कभी भी किसी पर्टिकुलर विशेष समूह को लेकर ही मतलब ऐसा नहीं कहा कि मुझे इस, इनको ही अलग कर देना है। जब बाबा साहब ने बुद्ध धर्म को चुनने के लिए जो घोषणा की थी तो गांधी जी ने कहा था कि ऐसा मत कीजिए, है ना, हम भी आप लोगों को उतना वो स्थान देंगे, आप जो लोगों को जो अछूत बोलते हैं हम उनको अच्छा नाम देंगे, हरिजन नाम देंगे आदि, है ना। तो लेकिन बाबा साहब ने उसके जब प्रश्न पूछे तो उनका उत्तर नहीं दे सके, है ना, क्योंकि बात ऐसी थी कि आ, उनके उस तरह के मत- मतलब वै- वैसी स्थिति रहने मात्र से उनके प्रश्न स- समाप्त नहीं होते थे। और उन्होंने ये भी कहा था कि मेरे पर्टिकुलर किसी ब्राह्मणों से या किसी से वैर नहीं है, है ना, किसी से मेरा वैर नहीं है कि वैर वैर के कारण मैं ये नहीं कर रहा हूँ। और यहाँ तक कि जब मनुस्मृति का दहन किया उस समय भी वही भाव था कि उनको किसी के प्रति द्वेष नहीं था, किसी के प्रति द्वेष नहीं था। जो व्यवस्था थी, जो सिस्टम थी, वो सिस्टम बदलनी चाहिए, यही उनका, क्योंकि जो मानव है उसको मानव की तरह उनको मतलब उसको जीना आ जाए, है ना, या मानव से संबंधित जो भी उसको उसकी डेली नीड्स है, या जो भी आदमी सुख की चाहत रखता है और कुछ करता है तो उसको वो मिले। लेकिन जो समाज व्यवस्था ने वो इस तरह से उनको मतलब वो सारे अधिकार छीने थे, वो अधिकार कोई दे सकता है तो वो भगवान का धर्म, बुद्ध धर्म है। और उसके बाद में भी भगवान बुद्ध के धर्म को पढ़ते समय बाबा साहब को इस बात समझ में आई, जैसे अ, जैसे स्त्री हो चाहे पुरुष हो, दोनों को ही धर्म में आगे बढ़ने का अधिकार है, समान रूप से है। मतलब ऐसा नहीं है कि मतलब अ, स्त्री को फिर अपने स्त्री भाव छोड़कर पुरुष की तरह ऐसा रहना, ऐसा नहीं है। स्त्री को स्त्री भाव में रहते हुए भी, पुरुष को पुरुष भाव में रहते हुए, लेकिन उनको धर्म में उन्नति करने पर आगे बढ़ने के लिए समान अधिकार है और उसमें कहीं भेद नहीं है कि आप लोगों हैं तो ये अलग करना है, दूसरे लोगों को अलग करना है। और बाबा साहब ने ये भी बहुत अच्छी तरह से समझा था कि जैसे कि बाबा साहब ने कुछ ग्रंथ पढ़ने के बाद कि महिलाओं के लिए धर्म में भले ही कुछ विनयों की या कुछ अनुशासन की अधिक मात्रा में उसको मतलब संख्या दी थी कि भगवान ने इस, तो इसका ये नहीं था कि वो अन्याय नहीं था, मतलब महिलाओं पर वो अन्याय नहीं था। वो एक जैसे कि कोई समझो आदमी किसी कोई आज जिस कोई कमी दिखा दी तो उस कमियों को दूरा पूरा करने के लिए उसको दूर करने के लिए कोई बात अनुशासन दिया जाता है तो वो था। तो बाबा साहब ने ये बात भली भांति जाने थे और देखा कि तथागत बुद्ध का धर्म ही है जो सभी लोगों को मानवता सिखाता है, समानता सिखाता है, मैत्री सिखाता है, एक दूसरों के प्रति सद्भाव से रहना सिखाता है। तो आज बहुत सारे कारण देखने के बाद उन्होंने चुना कि हाँ यही बेस्ट है। और आ, वैसे प्रलोभन भी बहुत सारे दिए थे, आप सब लोग जानते ही, इतिहास पढ़ते हैं। तो बाबा साहब को प्रलोभन दिए थे कि और भी अन्य अन्य धर्म को स्वीकार कर सक करें, लेकिन बाबा साहब ने कहा था कि मैं आप आ, चंद पैसों के लिए अपने समाज को मैं अंधेरे में नहीं ढकल सकता, है ना। तो बहुत ज्ञान के साथ में, मतलब निस्वार्थ भाव से, उदार भाव से, करुणा के भाव से उन्होंने ये धर्म दिया है, ठीक है। और इसीलिए बाबा साहब ने बुद्ध धर्म को ही अपनाया। और जैसे कि और भी जैसे कि बुद्ध धर्म में तथागत की शिक्षा में जैसे जो जो तत्व थे उन्हीं को मूल करके उन्होंने संविधान भी लिखने की कोशिश की। लेकिन ऐसे कभी कभी डायरेक्टली नहीं कहा है, जैसे गणतंत्र इसमें क्या होता है, एक एक बहुत अच्छे बेस्ट राज्य में, जैसे कि उसको कहते हैं कि धर्म राज्य में कैसा होना चाहिए, तो उसको एक आदर्श के रूप में सम्राट अशोक का राज्य शासन व्यवस्था उनको उन्होंने लिए किया। लेकिन उनके जड़े वहां पर होने के बाद भी उन्होंने रेफरेंस बहुत दुनिया के संविधानों में भी लिया और उन्होंने देखा कि जैसे कि एक तथागत बुद्ध धर्म के शिक्षा के अनुकूल बहुत अच्छी समाज व्यवस्था हो या राज्य शासन व्यवस्था वो बन सकती है। तो इसीलिए भी उन्होंने उसके माध्यम से भी चुना है कि मुझे लोगों को ये धर्म देना चाहिए। तो एक वो भी एक प्रयास था कि उस माध्यम से आप कॉन्स्टिट्यूशन देखेंगे, पढ़ेंगे तो इतना समझ में आएगा, भारत के हर एक समाज के, हर एक राज्य और हर एक समाज के सपनों का, मतलब एक देश सपनों का शासन वो बन सकता है। वो हर व्यक्ति कह सकता है कि अपने धर्म के अनुसार, जैसे वो धर्म राज्य कहें, वही और किसी धर्म के अनुसार कहें कि ये राज्य, वो बेस्ट से बेस्ट राज्य बना सकता है। उसी प्रकार का वो मतलब संविधान बनाया है। ये एक बहुत विशेष बात है। हर व्यक्ति अगर सही तरीके से अप्लाई करेगा इस संविधान को, तो लगेगा कि ये तो हमारे धर्म के अनुकूल ही है, ठीक है। और इस कारण से भी बाबा साहब ने पहले मतलब समझ ही लिया था कि बुद्ध धर्म ही है कि जो इस भारत की व्यवस्था को मतलब सुव्यवस्था बनाने में मदद कर सकता है, इसलिए भी बुद्ध धर्म को ही उन्होंने चुना है। और उनके अभ्यास से और उनके आध्यात्मिक स्वभाव से भी उन्होंने देखा है कि बाहर कोई भी व्यक्ति उन्नत कैसे हो सकता है, जब व्यक्ति अपने भीतर की बुराइयों को कोई व्यक्ति छोड़ता है, अच्छाइयों को अपना लेता है और अपने मन को निर्मल बनाए रखता है। तो अगर ऐसा व्यक्ति करता है तो अपने आप में स्वतंत्र रूप से कोई व्यक्ति सुखी बन सकता है, अपने आप में सुख की और अपने आप को बढ़ा सकता है। इस कारण से भी बाबा साहब को लगा कि अगर ऐसा एक आदर्श व्यक्ति बन जाए जो बुराइयों से दूर रहे, अच्छाइयों को अपनाए और अपने मन को निर्मल बनाए रखे, अगर ऐसा व्यक्ति अगर भारत में अगर आ, मतलब पैदा हो, ऐसा बने, निर्मित हो जाए, तो इसी को भारत मतलब बौद्ध में कह सकते हैं इसको। इस एंगल से बाबा साहब ने कहा था कि भारत को बौद्ध में बनाना है, ठीक है। तो ये बुद्ध की शिक्षा को अपनाने का ही एक ये था। इस कारण से भी बाबा साहब ने कहा कि बौद्ध धर्म ही एकमात्र उसका एक जरिया है जिससे कि लोग का कल्याण हो सके, इसलिए उन्होंने ये चुना। ऐसा आ, मेरा ओपिनियन।
आजकल हमारे समाज में यह भी एक मिथ्या भ्रांति फैल चुकी है कि बाबा साहेब संघ को शरणागत नहीं थे, क्योंकि यह मत कहीं ना कहीं संघ को समाज से, समाज को संघ से दू-, एक दूसरे से वंचित रख रहा है। तो मैं पूजनीय भंते गुणानंद जी से यह जानना चाहूंगा कि इस मत में कितनी सच्चाई है और इसकी पृष्ठभूमि क्या है, यह बात का उगम स्थान।
हाँ, तो बात है, जी जी, तो बाबा साहब ने जब ये वाक्य कहा था तो इसलिए नहीं कहा था कि उनको संघ के प्रति बहुत द्वेष है, वो संघ का बहुत गौरव करते थे। आप buddha एंड धम्म पढ़ेंगे तो उसमें एक buddha और धर्म के और संघ की भी एक सेपरेट सेपरेट चैप्टर है, ठीक है। संघ के बारे में अपने आप में एक गौरव था, लेकिन बाबा साहब उस स्थिति में बस ये देखना चाह रहे थे कि इस प्रश्न का उत्तर मुझे कैसे मिले, और वो चाहते थे कि चंद्रमणि भंते जी इस प्रश्न का उत्तर दे, और इसीलिए उस प्रश्न को उत्पन्न किया कि मैं, मुझे संघ कहीं दिखाई नहीं देता है जैसे, जैसे देखा जाए, तो इसलिए मैं संघ को शरण नहीं जाऊं। लेकिन बाद में, अ, उसका उत्तर, अ, मतलब चर्चा से उन, मिल जाता है कि संघ को ऐसा नहीं जो सुपटिपन्न आदि आदि उनको शरण जाना होता है। तो बाबा साहब कहते ये तो मैं जानता था कि बस मैं उसका उत्तर जानना चाहता था कि चंद्रमणि भंते इस पर क्या कहेंगे। अभी बात ऐसी है कि लोग इसी पॉइंट को लेकर इसकी मतलब, अ, आधी अधूरी बात को समझते हुए कहते हैं कि नहीं बाबा साहब ने अगर ऐसा कह दिया ना तो फिर ऐसा कुछ तो भी हो जाएगा, ठीक है, मतलब हमें जरूरत नहीं, जरूरत नहीं। लेकिन बाबा साहब ने बुद्धं शरण गच्छामि संघं शरण गच्छामि कह दिया, क्योंकि बाबा साहब के मन में ऐसा अंतर्भाव में ऐसा भाव नहीं था, लेकिन हम, हम वो ऐसा भाव लाते हैं कि अरे बाबा साहब तो ऐसा कहा था, है ना। मतलब क्या होता है कि, अ, छोटा सा मतलब कोई आधा अधूरा ज्ञान लेते हैं और इधर उधर चिपकाते हैं बाबा साहब के नाम पर। और इतना ही नहीं, बाबा साहब के नाम पर इतनी गलत फहमियां फैलाते हैं, बाबा साहब ने ऐसा नहीं कहा, ऐसा नहीं कहा, है ना। आ, कल की दो दिन की बात है, एक बार मैं ऐसे ही कोई महिला मेरे पास आई और कही थी कि, <clears throat> कि भगवान buddha जी को पुष्प धूप और तेल प्रदीप से यानी कि दिए से पूजा करना है। हाँ, ऐसा भी होता है कि उनको, उनको लगा कि बाबा साहब ने तो ऐसा नहीं कहा है, है? कहीं तो ये आरएसएस के लोग तो नहीं है। मतलब बात ऐसी कहीं छोटा सा भी कुछ मतलब ज्ञान नहीं होता है, है? और श्रद्धा का तो ज्ञान ही नहीं, संस्कृति क्या है वो भी पता नहीं होता है, लेकिन बाबा साहब के नाम पर थोप देते हैं, है ना, बाबा साहब को बदनाम करते बेचारे लोग, ठीक है। तो ऐसी बात होती है। तो वो प्रश्न जो था, वो प्रश्न केवल उसी समय वो केवल बा, बाबा साहब को एक उसके और वो आ- उत्तर देखना चाहते थे कि वो क्या था, ठीक है। लेकिन वैसी बात नहीं थी। बाबा साहब संघ का हमेशा गौरव भी करते थे और संघ के द्वारा ही संघ उनके दीक्षा समारोह में संघ उप-, उपस्थित था।
बर्मीज लोग थे, इंडियन लोग थे, श्रीलंकन लोग थे, सभी लोग थे। तो ऐसा होता है तो ऐसा नहीं हो पाता है ना। लेकिन इसीलिए समझना जरूरी है। और इसी कारण से जो हम, हम जो धर्म में जो उन्नति नहीं कर पा रहे ना, तो यही इसी कारण से गलत अर्थ लेने से, चाहे बाबा साहब के नाम पर लिया जाए या बा-, त्रिपिटक का भी जो किसी कोई व्यक्ति किसी आधार पर कोई ग्रंथ लिख लेता है और उसको भी गलत अर्थ से अगर वो लेता है तो बहुत नुकसान होता है। नुकसान ऐसा होता है कि व्यक्ति एक कदम भी आगे नहीं बढ़ पाता है। और गलत रास्ते कोई व्यक्ति सौ साल तक भी कोई चले, उसका चलना कुछ काम का नहीं होता। गलत रास्ते अगर वो दस कदम भी रखे, वो कदम काउंट नहीं किए जा सकते हैं। सही रास्ते पर एक कदम भी कोई व्यक्ति चलता है तो वही कदम काउंट किया जाता है। और यही मतलब आज के आ, समाज की स्थिति में जो लोग हैं, जो खुद को बुद्धिवादी समझते हैं, खुद को विज्ञाननिष्ठ कहते हैं, तर्कनिष्ठ कहते हैं, वो तर्क बुद्धि इतनी सी होती है और कहते हैं कि मेरे बुद्धि पर नहीं जच रही है, बुद्धि का पता भी नहीं है समझो, और कहते हैं कि मेरे बुद्धि को नहीं पड़े इसलिए वो नहीं मानूंगा। जो कालाम सूत्र का रेफरेंस देते हैं कि किसी ने कह दिया ग्रंथ में लिखा है इसलिए मत मानो आदि रूप से, ठीक है, आपने बुद्धि का उपयोग तो नहीं करते हैं। उसमें कितना सरल बात थी, वहां प्रज्ञा से जानने वाली बात। जैसे कोई व्यक्ति क्रोध करता है तो क्रोध चाहे किसी भी ग्रंथ में लिखा है कि मतलब किसी ने बताया है, किसी भी परंपरा, क्रोध कैसे भला धर्म हो सकता है, स्पष्ट रूप से समझ में आएगा कि क्रोध अधर्म है, है ना। तो इस तरह से उसको मानने लिखने इसे परंपरा से नहीं जाना, तो, तो अपने ज्ञान भाव से समझ में आता है। तो इस तरह से रेफरेंस देते हैं लेकिन आधा अधूरा लेते हैं, है ना। तो इसी प्रकार से इसी बात को भी आधे अधूरे से समझने के कारण वो संघ के बारे में जो प्रश्न किया था, वो आधा अधूरा समझने के कारण लोग भ्रांत हो गए, भटक गए। और भटकने के कारण ही जैसे आंतरिक उन्नति होनी चाहिए, आध्यात्मिक उन्नति होनी चाहिए, वैसा नहीं हो रहा। धर्म की परिहानि का एक सबसे बड़ा कारण है जब व्यक्ति बुद्ध धर्म या संघ का, संघ का कोई गौरव नहीं करता है या सम्मान जैसी कोई बात नहीं करता है, तो ये धर्म के आ, मतलब परिहानि का कारण। लेकिन धर्म के परिहानि का तो ये तो बाहरी दुनिया में तो दिखाई देता है, लेकिन कोई दूसरा अस्तित्व में होता है तो आ, चार लोग अगर ऐसे अधर्मवादी बने तो उससे नहीं होता है, क्योंकि भगवान के समय में भगवान को, धर्म को, संघ को गाली निंदा देने वाले लोग थे, उससे धर्म की परिहानि नहीं हुए। लेकिन उस व्यक्ति की परिहानि निश्चित हो जाती है। जो व्यक्ति धर्म का द्वेष करता है, संघ का द्वेष करता है, उसकी परिहानि निश्चित है, वो धर्म से च्युत हो जाता है। ठीक है, तो इस तरह से इस प्रश्न को समझना है, हर एक व्यक्ति ने समझना है कि बाबा साहब ने इस प्रश्न को जिस अर्थ से कहा था उसी अर्थ से ले, अपने खुद का ज्ञान उसको जोड़ने की जरूरत नहीं है। तो बाबा साहब ने संक्षेप में यही समझना है कि संगं शरण गच्छामि कहा है और संघ का बहुत गौरव करते थे।
बात हो गई हमारी उपासकों के ऊपर, बात हो गई हमारे भिक्षुओं के ऊपर। आज हम जिस प्रकार से सामाजिक स्थिति को देखते हैं तो कहीं ना कहीं हमें यह भी लगता है कि एक नेतृत्व की जरूरत है। तो आप तीनों के अनुसार नेताओं में अब कौन से ऐसे गुण होने चाहिए कि वो एक ऐसा समाज घड़ा पाए वापस से, बाबा साहब जैसा कोई नेता कैसे आए? क्योंकि हमें धर्मानुसार चलने वाले भी कई समाज हमने चक, हमें चक्रवर्ती सूत्र मिलता है, इतने अच्छे अच्छे रेफरेंसेस मिलते हैं कि धर्म के अनुसार या फिर शीलों के अनुसार जो भी समाज चलता है वो काफी दूर तक जाता है। तो आपके अनुसार एक नेता एक नेता में ऐसे क्या गुण होने चाहिए? Bhante Sivali, आप शुरुआत करते हैं।
सो नेताओं नेता भी कई प्रकार के होते हैं। सामाजिक नेता होता है, धार्मिक नेता होता है, धर्मगुरु तो नेता नहीं होता है, है ना। सामाजिक नेता, राजनीतिक, ये जो दो विशेष रूप से ये दो नेताएं होते हैं। और धर्मगुरु कभी नेता नहीं होता है, वो तो धर्म को, धर्म की शिक्षा बताता है लोगों की, देखो धर्म ऐसा ऐसा है, इस प्रकार से धारण करना पड़ता है। और आज की व्यवस्था में विशेष रूप से भारत में कई अन्य संप्रदायों के विशेष रूप से जो धर्म गुरु है वो नेता बन चुके हैं। और उसी कारण जो सांप्रदायिक दंगे फिलहाल जो हमें देखने के लिए मिल रहे हैं, जो सांप्रदायिक एक जो कट्टरता देखने के लिए मिल रही है, गुरु तो कभी, धर्म गुरु कभी नेता नहीं होना चाहिए और हो भी नहीं सकता। धर्म गुरु कभी राजनीति में जाना भी नहीं चाहिए, क्योंकि फिर कैसा हो जाएंगे, फिर धार्मिक कट्टरता आ जाएंगे, कहीं ना कहीं सांप्रदायिक द्वेष उत्पन्न होना शुरू हो जाएगा। तो धर्म गुरु तो कभी नेता नहीं हो सकता, वो एक धर्म को संजोए रखने का और समाज को संस्कृत सुसंस्कृत करने का काम करता है। और इसमें भी क्या होता है, नेता होता है। नेता ने एक बात जो अपना सबसे बड़ा अपना जो कर्तव्य साफ साफ करना चाहिए कि उसको धर्म का इस्तेमाल नहीं करना है। आज क्या हो रहा है कि धर्म इस्तेमाल कर रहा है नेता अपने वोट बैंक के रूप में, है ना, और विशेष रूप से राजनीतिक नेता। तो कभी भी एक नेता इस प्रकार का नहीं होना चाहिए जो धर्म का इस्तेमाल कर रहा है। हाँ, उसने धर्म के लिए कार्य करना चाहिए, धर्म को दान देना चाहिए, पर उसने इस बात का ध्यान दिए, इस बात पे ध्यान देना चाहिए कि धर्म की ऐसी कौन सी बात है जो समाज को हानि पहुंचा सकती है। कि नेता को यह बात अच्छी तरीके से पता होनी चाहिए। तभी क्या हो सकता है कि नेता आदर्श, सुसंस्कृत और रूढ़िवादी से दूर एक समाज का निर्माण कर पाएगा। आज भी हमें देखते हैं कि कई सारे मानवीय अधिकारों के लिए धर्म के साथ लड़ना पड़ रहा है हमें, समाज के साथ नहीं। तो हमें धर्म के साथ लड़ना पड़ रहा है कई सारे, चाहे मंदिरों में प्रवेश हो, विहारों में प्रवेश हो, या कुछ भी हो। इवन कई बार देखते हैं स्पीकर्स को लेकर भी, विहार मंदिरों के स्पीकर्स को लेकर, विहार के भी स्पीकर्स को लेकर, तो यहाँ पे नेता कैसी भूमिका निभा रहा है, ये बहुत महत्वपूर्ण स्थान रखता है। क्या वो धर्मांध होके कर रहा है या आधुनिक आधुनिक विचार विचारक होके निर्णय ले रहा है क्या? नहीं।
एक जो भी नेता होता है, एक नेता का कार्य बनता है कि अपने धर्म गुरु के साथ सलाह मशवरा लेके समाज के को किसी अधिकारों की हानि तो नहीं हो रही है, इस बातों का ध्यान में रखते हुए उसने अपना पैर आगे बढ़ाते रहना चाहिए। एक नेता कैसा भी क्यों ना हो, नेता में कई बार आज एक समय समय हो जाए कि एक नेता रहते हुए कई बार छल कपट करता है, तो छल कपट तो ऐसा कोई गलत बात है नहीं, क्योंकि हम देखते हैं कि राजा प्रसन्नजीत ने भी, राजा अजातशत्रु ने भी वज्जियों में फूट गिराई थी, तो वो तो एक एक पॉलिटिक्स में वो तो चलता रहता है, जिसे हम कहते हैं कि दूसरों में फूट गिराना। पर जो सबसे महत्वपूर्ण जो बात होती है, क्योंकि उसे अपना प्रस्थ बढ़ाना है, पर महत्वपूर्ण बात ये होनी चाहिए कि, कि उसका नैतिक जो आचार होता है, जिसे हम कहते हैं शील मूल रूप, जो, जो, जो शील जो सबसे महत्वपूर्ण स्थान रखता है, शील में जो सबसे महत्वपूर्ण जो कार्य जो ये होता है कि उसमें द्वेष पूर्ण गांठें ना बने। द्वेष उत्पन्न हो सकता है पर द्वेष पूर्ण गांठें ना बनाए, किसी की जान जाए या किसी की जान के पीछे ना पड़े, है ना, किसी को पूर्ण रूप से नष्ट करने के पीछे ना पड़े। हम देखते हैं कि राजा राजा आजाद राजा बिंबिसार राजा बिंबिसार के समय में राजा बिंबिसार ने उस समय के सभी पंथों को धर्माश्रय दिया हुआ था। हम देखते हैं कि राजा बिंबिसार इतना बड़ा दायक था बौद्ध धर्म का, पर उसने उस समय के सभी पंथों को राजाश्रय दिया हुआ था, गुफाएं दी हुई थी, विहार दान दिया हुआ था। तो ये था कि एक जो नेता होता है, नेता का जो राजधर्म होता है वो ये होता है कि किसी भी धर्म को ना नीच ना नीचे आके ना ज्यादा करीब का आके, सभी धर्म के प्रति समान भाव कैसे रखे। और धर्म में अगर उसको ये बात दिखनी चाहिए कि देखो धर्म में द्वेष बढ़ रहा है, आपसी धर्म जिस प्रकार आज हो रहा है, मुसलमान मुसलमान और हिंदू के बीच में तनाव बढ़ते जा रहा है, हिंदू और बौद्धों के बीच में तनाव बढ़ते जा रहा है, जो तनाव ये घटना उसे आंखों के सामने आनी चाहिए। और कैसे समता धर्मनिरपेक्ष पूर्ण राज्य की स्थापना हो सकती है, उसने इस पे बल देना चाहिए। और जो कि संविधान अगर ठीक प्रकार से पालन करे तो हो सकता, तो मुझे तो ऐसा लगता है कि एक जिसे हम राजधर्म कहते हैं, जिस पर गोइना गुरु जी ने भी बहुत प्यारी किताब लिखी है राजधर्म, उसमें बताते हैं कि राजधर्म क्या है। राजधर्म के लिए हम देखते हैं कि सम्राट अशोक का ज्वलंत उदाहरण है, राजा बिंबिसार का ज्वलंत उदाहरण है, अजातशत्रु का ज्वलंत उदाहरण है कि इन, इन तीनों का चरित्र इंसान ने पढ़ना चाहिए कि नेता हो तो ऐसा हो कि उसने कभी धर्म में भेद नहीं होने देना चाहिए, एक धर्म को लेकर दूसरे धर्म दूसरे व्यक्ति के साथ राजनीति नहीं करना चाहिए कि धर्म एक बहुत बड़ी चिंगारी है। और कहता ना, चिंगारी का खेल अच्छा नहीं होता है, वो आज आज खेल लेगा पर कल जाके क्या हो जाएगा, आने वाली पीढ़ी के लिए उसके बहुत नुकसान हो जाएगा, जो कि आज हो रहा है भारतीय परिप्रेक्ष्य में अगर हम देखें तो। तो मुझे लगता है कि नेता जो हो, नेता में सबसे महत्वपूर्ण जो गुण होता है कि सबसे पहले जो अपने धर्म गुरु है, जो धर्म गुरु जो धर्म मंदिर है, जो धर्माश्रय है, वो इस प्रकार का आश्रय बने किसी दुखी दीन व्यक्ति का सहारा बने, बल्कि मेजोरिटी का खेल नहीं होना चाहिए।
एक नेता ने धर्म को कभी मेजोरिटी के रूप में देखना चाहिए, उसे देखना चाहिए कि हर धर्म से लोगों को क्या मिले, सुख मिले, हर धर्म व्यक्ति के लिए आश्रय हो। अगर उनके पास घर ना हो, घर ना हो तो धर्म उनका आश्रय बने, अगर उनके पास खाना ना हो तो धर्म उनका आश्रय बने, जिस प्रकार से गुरुद्वारा वगैरह आज हो रहे हैं, है ना। तो इस प्रकार से धार्मिक नेता होना चाहिए, बल्कि धर्म का इस्तेमाल करना नहीं होना चाहिए, जिसमें कि विशेष रूप से बौद्ध समाज में और हिंदू समाज में, इन दो समाज में सबसे ज्यादा ये हो रहा है। बौद्ध समाज में हमें कई सारे ऐसे नेता ही दिखते हैं कि वो धर्म को बस सामाजिक टूल के रूप में इस्तेमाल कर रहे हैं। उन्हें धर्म नहीं साधना है, उन्हें राजनीति साधनी है। आज के नेताओं को, आज के नेताओं विशेष रूप से बौद्ध समाज के नेताओं को राजनीति साधनी है। मुझे लगता है कि आ, विशेष बौद्ध धर्म के नेताओं ने ये बात जाननी चाहिए कि हमें राजनीति भी अगर हासिल करनी है या सामाजिक में एकता भी हासिल करनी है तो धर्म उसके लिए सबसे ज्यादा सहायक हो सकता है। तो धर्म को कैसे मजबूत किया जाए, और धर्म मजबूत हो सकता है वहां के धर्म गुरुओं द्वारा ही, और किसी द्वारा नहीं हो सकता, क्योंकि सामाजिक कार्यकर्ता पिछले साठ सालों से है और राजनीतिक राजनीतिक कार्यकर्ता भी पिछले साठ सालों से है, पर उतनी उन्नति नहीं हुई जैसी बाकी धर्मों की उन्नति हुई है। तो नेताओं की कमी यहाँ होगी कि उन्होंने अपने धर्मगुरु को सहारा नहीं दिया, उनको जिस प्रकार से ताकत प्रदान करनी चाहिए थी प्रदान नहीं की। तो उन्होंने इस बात का ध्यान रखना चाहिए।
भंते यश, आपके हिसाब से एक श्रेष्ठ नेतृत्व करने वाला कैसा होना चाहिए?
ये बहुत सुंदर प्रश्न है। देखिए, सबसे पहले लौकिक लोकोत्तर देखेंगे तो भगवान बुद्ध खुद स्वयं बताएं आनंद भंते जी को। आनंद भंते पूछते हैं भगवान से, भगवान ये बुद्ध शासन आधा से ज्यादा, आधा पूरा आधा बुद्ध शासन कल्याण मित्र पे डिपेंड है, कल्याण मित्र पे आश्रय है। इसके बाद भगवान आनंद ऐसे मत बोलो, आहा आनंद ऐसे मत बोलो, बुद्ध शासन नहीं, पूरा का पूरा बुद्ध शासन कल्याण मित्र पर डिपेंड है, आश्रय है। तो ये नेतृत्व कल्याण मित्र निभाता है। तो हम लोग देखिए लौकिक जीवन बिताते हैं तो उसके लिए भी हम लोग को चाहिए कोई नेता, देश को चलाने वाला, तो वो धार्मिक होना चाहिए। लेकिन आध्यात्मिक जीवन के लिए भी एक गुरु होना चाहिए, आध्यात्मिक गुरु। लौकिक के लिए तो हमेशा सब लोग नेता है, जैसे देश चला रहा है, खिला रहा है, पिला रहा है, वो कोई बन जाता है, अभी ऑटो बन रहा है। लेकिन हम लोग को जीवन सुंदर करता है, जीवन उत्तम बनाता है, जीवन श्रेष्ठ बनाता है। लौकिक नेता तो इस जीवन साधने के लिए सपोर्ट करता है, लेकिन लोकोत्तर नेतृत्व बनाना है तो कल्याण मित्र, जिसमें श्रद्धा है, जिसमें सी जो सीलवान है, जो धर्म का ज्ञान बहुत है, जो दान आदि देता है, जो प्रज्ञावान है, जो वो पाप से शर्म करता है, जो पाप से भय होता है, जो साथी स्मृति में रहता है, जो समाधि बढ़ाता है, वो कल्याण मित्र बनना चाहिए।
आश्रय करना चाहिए, क्योंकि बिना आश्रय उपाध्य सूत्र में बताया पूरा निर्वाण मार्ग आध्यात्मिक, पूरा आध्यात्मिक जीवन कल्याण मित्र पे है। तो सोचिए किसी के पास कल्याण मित्र है तो आश्रय, उस के पास कल्याण मित्र संगति है तो वो शीलवान है, श्रद्धावान है, दानी है, इसके बाद प्रज्ञावान है, धर्म का ज्ञान है, पाप से डरता है। अगर वो दुष्शील है तो पाप से कोई डरता नहीं है, तो पाप से कोई भय नहीं होता है, तो उसका पास कल्याण मित्र साथ संगति नहीं है, कल्याण मित्र साथ आश्रय नहीं है, मतलब उसका नेतृत्व कोई नहीं है। तो नेतृत्व बनाना है तो आध्यात्मिक के लिए वो आध्यात्मिक गुरु कोई होना चाहिए, तो वो श्रद्धा, शील, श्रुत, त्याग, प्रज्ञा आदि धर्मों से थोड़ी हरी क्यों ना हो पुष्ट होना चाहिए, वो प्रैक्टिस करना चाहिए। अपने से शील, समाधि, प्रज्ञा से ऊपर होना चाहिए, अपने से ऊपर होना चाहिए, उसका नेतृत्व कल्याण मित्र के रूप में करना चाहिए। भगवान बुद्ध के पास एक उपासक आया था जिसका नाम था हत्या आलवक। वो आकर भगवान को नमन करके बोलता है, भगवान मैं पांच सौ लोगों के साथ आता है, पांच सौ लोगों के साथ नमन करता है। तो भगवान पूछते हैं ये कौन है तुम्हारा? सब उनका साथ ही रहता है, उनके पीछे सब चलने वाला, उनका बॉडी जैसे एक दोस्त जैसा हमेशा उनके साथ रहता है। लोग को देखभाल करते हो, कैसे इस लोग को संभालते हो? अब किसी का नेतृत्व बन रहा है तो वो हत्या आलोक प्रधान है, उन्हीं को लेकर पांच सौ चलता है। मतलब पांच सौ लोग पीछा कर रहा है तो जो भी कुछ पालन कर रहा है तो हत्या आलोक के कारण पीछा कर रहा है। तो भगवान बुद्ध को बोलता है, भगवान हम इन लोग को चार चीज से संग्रह करते हैं, चार चीज से, इसीलिए इन लोग हमेशा साथ रहता है। जिसमें से पहला है, किसी को दान का जरूरत है तो भगवान हम दान देकर उसको संग्रह करते हैं। किसी को प्रिय वचन का से संग्रह करना जरूरत है तो गुस्सा क्रोध है, उसको प्रिय वचन देंगे तो शांत हो जाएगा, उसको प्रिय वचन बोलेंगे तो सब ठीक हो जाएगा। तो हम प्रिय वचन से बोलकर उसको संग्रह करते हैं, मदद करते हैं। इसके बाद कोई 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 लोग है आ, आ, किसी के पास दुष्शील है, पाप, उसको शीलवान बनाने के लिए अर्थचर्या, उसको अर्थ के लिए, उसको मंगल के लिए, उसको कल्याण के लिए काम करता है। तो अर्थचर्या दुष्शील है तो, या दान नहीं देता, कंजूस है तो दान देने के लिए सिखाता है, उसको अर्थ के लिए काम करता है। वो पढ़ने में कमजोर है तो शिक्षा नहीं है तो शिक्षा उसको अर्थ कर रहा है, उसको मंगल कर रहा है जीवन के लिए, दे रहा है दोनों जीवन के लिए, त्याग करने के लिए सिखा रहा है दोनों जीवन के लिए, प्रज्ञामय जीवन बना रहा है दोनों जीवन के लिए, परलोक के लिए भी सपोर्ट होता है। तो वो बोलता है भगवान हम उन लोग को जरूरत है तो अर्थ से भी मदद करते हैं, अनर्थ नहीं करते हैं। अनर्थ मतलब उसको चलो चलो शराब पीते हैं, वो अनर्थ के लिए काम करने वाला। चलो चलो ब-, उ-, मछली मारते हैं, वो अनर्थ के लिए काम करना, करने वाला। चलो चलो स्त्री के पीछे जाते हैं, चलो चलो झूठ बोलते हैं, चलो चलो ये करते हैं वो करते हैं, कुछ भी गलत करने के लिए जो आश्रय बन रहा है तो उसका रहा है, तो वो अनर्थ के लिए उसका काम कर रहा है। लेकिन वो बोलता है हत्ता हम इन लोग को अर्थ के लिए हमेशा मदद करते हैं जिसको जरूरत है अर्थ का। तो इसका सामान्यता, हम कभी भी अपने को श्रेष्ठ महान ऐसा वैसा नहीं दिखाते हैं भगवान, हम सामान्य भाव से रहते हैं, जो उसको लगता है पीड़ा नहीं लगता है। अरे ए, कोई राजा हो तो ऐसा, कोई मुखिया हो तो ऐसा करके दिल का बात समझ लेता है, एक दूसरे को मैच कर रहा है, उसका दुखों को समझ रहा है, उसको स्वभाव को समझ रहा है, सपोर्ट कर रहा है। तो ये जो स्वभाव गुण आचरण है तो वो नेतृत्व बनाने में उचित है। तो हमेशा देखना चाहिए कि हम सभी लोग कहाँ पर भूल कर रहे हैं, कहाँ पर चूक कर रहे हैं, किसको नेतृत्व बना रहे हैं। एक शराब पीने वाला का क्या, एक दुशील को क्या, एक पापी को क्या, या कौन है मेरा नेतृत्व के पीछे जो भगवान को निंदा कर रहा है उसका नेतृत्व बना रहा है। कभी भी भगवान को निंदा करने वाला कल्याण मित्र नहीं हो सकता है। कभी भी श्री सद्धर्म को निंदा करने वाला, चाहे कितना भी पढ़ा लिखा हो, पीएचडी डिग्री प्रोफेसर डिग्री क्यों ना लिया हो, वो कल्याण मित्र नहीं बन सकता। कभी भी संघ को निंदा करने वाला कल्याण मित्र नहीं बन सकता। कभी भी पाप को में लगाने वाला कल्याण मित्र नहीं बन सकता। कभी भी दान मत दो, दान देना खराब है बोलने वाला कल्याण मित्र नहीं बन सकता। तो हमेशा समझना चाहिए कल्याण मित्र कौन कैसे बनता है। और पहली बात कि पिछले एक प्रश्न में पूछे संघं शरणं गत, संघ, संघ का शरण के बारे में लोगों को डाउट है, तो हम लोग समझना चाहिए हम संघ का शरण जा रहे हैं तो ये देखने वाला दो चार भिक्षु चीवर उठा के दौड़ रहा है उन लोग का नहीं, या नाच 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 रहा है, पार्टी कर रहा है, दारू पी रहा है, गिर रहा है, रास्ता पे गिरा हुआ, इन लोग का शरण नहीं जा रहा है। हम शरण जा रहे हैं संघ का शरण, तो भगवान बुद्ध का सुपटिपन्न। बाबा साहेब आंबेडकर जी वही पूछे थे कि हम शरण जा रहे हैं तो वो पूछा संघ कहाँ है, देख पूछने के लिए, तो भिक्षु संघ नहीं था उस समय, इसलिए प्रश्न उठाए। लेकिन बाबा साहेब आंबेडकर जी को पता था संघ मतलब क्या है, विस्तार आता है बुद्ध एंड his धम्म में। तो संघ सुपटिपन्न है जो शील समाधि प्रज्ञा के रास्ता पे है, राग द्वेष मोह नष्ट करने के रास्ता पे है, जो चार आर्य सत्य बोध करने के रास्ता पे है, जो आर्य अष्टांगी मार्ग के रास्ता पे है, जाकर उसको बोध किया हो, जो राग द्वेष मोह नष्ट किया हो, जो नष्ट करने के रास्ता पे हो, उन लोग संघ है।
तो उनके शरण जा रहे हैं। जैसे मैं संघ में पहले आसन पे अन्या कौंडिन्य बनते, चिरत काल पहले भिक्षु बने, सबसे पहले बुद्ध शासन। प्रज्ञा में अग्र अरहंत सारिपुत्र बनते, उनके शरण जा रहे हैं, वो है संघ में प्रधान आसन पे। इर्दिबल भिक्षुओं में से आकर अरहंत मोग्गलान बनते, उनके शरण जा रहे हैं हम लोग कि भिक्षु हम हम संघं शरणं नहीं बोलेंगे, ऐसा क्या है? नहीं, हमारे गुरु बनते भी संघं शरणं गच्छामि बोलते हैं, उनके पास सब गुण धर्म है। लेकिन संघ का सबसे पहला आसन पे अरहंत मुनि लोग है। अरहंत महाकाश्यप बनती जो शील धुत गुण से अग्र है, अरहंत अनुरुद्ध बनती जो दिव्य चक्षु भिक्षु में से अग्र है, अरहंत Sivali बनती व्रतलाभी भिक्षु में से अग्र है, अरहंत में नंद बनती इंद्रिय संवर भिक्षु में से अग्र है, अरहंत राहुल बनती विनम्र भिक्षु में से अग्र है। जो उन लोग अस्सी महाश्रावक जो भिक्षु लोग है और अरहंत मुनि लोग हैं, उन लोग को गुणों को याद करते हो हम संघं शरणं गच्छामि, उन लोग भव सागर पार हो गए, उन लोग दुखों से मुक्त हो गए, उन लोग धर्म का परिपूर्ण किए, उन लोग करुणा मैत्री मुदिता उपेक्षा परिपूर्ण की, उन लोग आर्य अष्टांग मार्ग परिपूर्ण की, उन लोग शील समाधि प्रज्ञा परिपूर्ण की, उन लोग चारा सत्य का बोध किए, उत्तम निर्वाण पाए। उन लोग संघ में पहले आसन है, हम उनके शरण जाते हैं। तो ऐसे शरण जाने का मन आता है जो धर्म समझ लेता है। जो धर्म समझता है वो भगवान बुद्ध को समझता है कीमत, जो धर्म समझता है वो संघ का कीमत समझता है, जो धर्म समझता है वो धर्म का कीमत समझता है, जो धर्म समझता है वो बाबा साहेब आंबेडकर जी का कीमत समझता है, जो धर्म समझता है वो देश का कीमत समझता है, जो धर्म समझता है वो मनुष्य जीवन का लाभ का कीमत समझता है, जो धर्म समझता है वो कोई सामान्य व्यक्ति नहीं होता है, प्रज्ञावान व्यक्ति होता है, बुद्धिमान ज्ञानी व्यक्ति होता है। इसलिए हम सभी लोग धर्म को समझने के लिए कोशिश करना चाहिए। धर्म को सुनने से जो मना कर रहा पीछे हट रहा है, बस समझ जाइए वो धर्म में पतन हो रहा है, शील में पतन हो रहा है, समाधि में पतन हो रहा है, प्रज्ञा में पतन हो रहा है, त्याग में पतन हो रहा है, सब चीज में पतन हो रहा है, एक कारण से जो धर्म सुनने से पीछे हट रहा है। तो कितना महत्वपूर्ण है धर्म समझना। इसीलिए संघ मतलब समझना चाहिए। बा, बाबा साहेब आंबेडकर जी भी रतन सूत्र में सारा अधिकतर संघ का गुण है। परित्राण पाठ की रतन सूत्र आदि, बाबा साहेब आंबेडकर जी जय मंगल गाथा, महामंगल सूत्र आदि सूत्र, तो ये सब में संघ का गुण है। अरे ये सब हटाओ हटाओ ऐसे बोले नहीं। तो हम सभी लोग समझना चाहिए संघ मतलब और क्या है करके। समझ गए उपासक? ठीक है।
भंते गुणानंद जी, आपके हिसाब से एक नेतृत्ववान व्यक्ति कौन होता है?
हाँ, अ, इसका उत्तर बहुत सरल है। अ, नेता यानी कि जो किसी भी समाज का या किसी देश का जो नेतृत्व करता है उसको नेता कहते हैं। लेकिन <clears throat> नेता के स्वाभाविक स्वभाव में एक स्वभाव आना चाहिए कि वो व्यक्ति अ, बहुत कारुणिक होना चाहिए और मैत्रीवान होना चाहिए, सबके प्रति समान सद्भाव मैत्री होनी चाहिए। जैसे कोई व्यक्ति अ, कोई व्यक्ति बहुत अच्छा ही अच्छी बातें पढ़ते हैं, जैसे अगर आपने यूपीएससी के प्रिपरेशन की होगी या उसमें से जैसे कि अ, कोई कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ता है, बहुत अच्छा लगता है कि एक बेस्ट राजनीतिक नेता बन सकता है करके समझ। बाद में <clears throat> इथिक्स इंटीग्रिटी पढ़ लेता है, फिर उसके बाद में उसको लगता है कि हाँ ये बेस्ट नेता बन सकता है, ठीक है। उसके भीतर अंदर से आवाज आता है कि मैं बेस्ट कलेक्टर बनूँगा या अच्छा लीडर बनूँगा। लेकिन जब आ, वो बन कुछ ना कुछ बन जाता है तो उसके पास में आ, ऐसी कुछ बातें आती है जिस कारण से वो ऐसा नहीं रह पाता, क्योंकि या तो एक तो लोभ जागता है, नहीं तो द्वेष जागता है, नहीं तो मोह, उसके कारण वो गलत रास्ते पड़ जाता है और अच्छा नेता नेता नहीं बनता है। नेता जरूरी नहीं है कि किसी पर्टिकुलर समाज में ही वो पैदा हो। पुण्यवान व्यक्ति किसी भी समाज में, किसी कुल परिवार में जन्म हो सकता है उसका। और पुण्यवान व्यक्ति के स्वाभाविक लक्षण में ये होता है कि उसके हृदय में सबके प्रति मैत्री प्रेम होता है। पुण्यवान व्यक्ति के स्वाभाविक लक्षण में होता है कि वो कारुणिक होता है। और इसलिए जो व्यक्ति बेस्ट राजे होते हैं, राजे लोग होते हैं, नेता नेतृत्व करते हैं, उसके भीतर एक स्वाभाविक करुणा जागती है कि ये सारे, ये मेरी प्रजा, ये मेरे राज्य में रहने वाले सारे लोग, यहाँ तक कि पशु भी, सब लोग, सब लोग मेरे से आश्रित हैं और मैं उनके पिता की तरह, पिता की तरह मैं उन सब का देखभाल करूँगा। सम्राट अशोक का राज्य देखिए, उन्होंने कैसे देखते हैं कि वो समझता है कि ये सारी प्रजा मेरे बच्चे हैं बोलते। और एक पिता अपने बच्चे के प्रति कभी भेद करेगा क्या? एक पिता अपने बच्चों को ये अच्छा है, ये बुरा है, ये दूर का है, नजदीक का है, उसको अच्छा दो, इसको बुरा दो, इसको कम दो, तो ज्यादा दो, ऐसा नहीं होगा, है ना। ये पुण्यवान व्यक्ति का, कारण व्यक्ति का लक्षण होता है। तो नेता में ये क्वालिटीज होनी चाहिए कि वो एक बेस्ट अच्छा मतलब कारुणिक होना चाहिए, मैत्रीवान होना चाहिए और अच्छे सद्गुण वाला। अगर भीतर मन अगर पवित्र है तो वो अच्छा नेता बन सकता है। लेकिन आज अगर हम देखते हैं अ, कि बहुत सारे नेता आए, बहुत करप्ट बन जाते हैं, इतने राजनीति खेलते कि इमेजिन नहीं कर सकते कितने भयानक। ओके, बाहर से एकदम क्लीन दिखते हैं, अंदर से बहुत खोखले।
लेकिन बात ये ध्यान में रखनी है, मैं हमेशा बोलता हूँ कि राज्य शासन चलाना या नेतृत्व करना ये दुधारी तलवार जैसा है। ये जितना हम सामने वाले से ये करते हैं वो खुद की भी मतलब उसको मतलब हानि पहुंचा सकती है। जैसे बाहर से रक्षा कर सकती है, आप अपनी खुद की भी रक्षा करनी जरूरी होती है। बाहर को हानि पहुंचा तो इधर भी को हानि पहुंच हो जाती है। तो राज्य शासन चलाना ये कोई मुंह का खेल नहीं है, ये पुण्यवंत लोगों का काम है। और पुण्यवंत लोगों के स्वाभाविक दो लक्षण होते हैं, समान मैत्री भाव, समान करुणा, जैसे एक पिता में होती है। ये नेताओं के लक्षणों में एक लक्षण है। तो मैं ऐसा नहीं कहता है कि इन लोगों में और कोई प्रकट हो जाए। अगर ऐसा कोई व्यक्ति बनना चाहे तो वो बन सकता है, किसी भी धर्म संप्रदाय में जन्म क्यों न हो। अगर वो भगवान बुद्ध की शिक्षा वो सीख लेता है और उस शिक्षा को अपना जीवन मार्ग बनाता है, उस शिक्षा को धर्म गुणों को अपना गुण बनाता है, तो उसके भीतर ये सद्गुण आ सकते हैं और वो भी अच्छा नेता बन सकता है। तो मैं ऐसा नहीं कह सकता है कि ये नेता काल्पनिक दुनिया में ऐसा कहाँ से आए, ऐसा नहीं। जो आप समाज के जहाँ से लोग हैं वो लोग अगर चाहते हैं कि मैं भी एक अच्छा नेतृत्व वाला बनूं, तो उसने बहुत अच्छे तरह से संविधान को पढ़ना चाहिए और एक अपने मन को बहुत अच्छा पवित्र बनाने वाला बनने के लिए भगवान बुद्ध का धर्म सीखना चाहिए। और उसके बाद देखिए वो एक बेस्ट एक नेता बन सकता है। और इतना नहीं, अपना जीवन का कल्याण तो करेगा और प्रजा का भी कल्याण कर सकता है। और ऐसा व्यक्ति चाहे जिस समाज में पैदा हो, वो बुद्ध का आदमी हो सकता है, बाबा साहब का आदमी हो सकता है, देश का आदमी हो सकता है, सत्पुरुष का अनुगमन करने वाला, चाहे जिस किसी धर्म आदमी का कहे वो उसका आदमी बनेगा। क्यों? क्योंकि धर्म कभी पापी व्यक्तियों को धार्मिक का नेता नहीं बना सकता, है ना। एक सत्पुरुष व्यक्ति ही अच्छा आदमी बन, मतलब उसकी पहचान बन सकती है, वो सबको अप, अपना सा लग सकता है। जैसे अच्छा नेता, अच्छा नेता कहें या अच्छा सत्पुरुष व्यक्ति कहें, उसके बारे में भगवान कहते हैं जैसे बादल, बादल जब बरसता है तो बरसता है मतलब वो कभी भेद नहीं करता है कि मुझे यहाँ बरसना है यहाँ नहीं बरसना है, यहाँ मनुष्य है, यहाँ तिर्यंच प्राणी है, यहाँ दूसरे जीव सकते नहीं, वो सब पर समान रूप से बरसता है और सभी लोग सुखी और समृद्ध बनते हैं। वैसे ही नेता होना चाहिए। लेकिन ऐसा बनने के लिए, उदार बनने के लिए दो चीजें जरूरी है। उसको बहुत अच्छी तरह से संविधान का ज्ञान होना चाहिए और दूसरा अपने आ, सभी बुराइयों को दूर करने के लिए, अच्छाइयों को पैदा करने के लिए और अपने मन को हमेशा निर्मल बनाए रखने के लिए उसको भगवान बुद्ध ने बताई हुई शिक्षा समझ लेनी चाहिए, फॉलो करनी चाहिए। वो व्यक्ति अच्छा नेता बन सकता है। और ऐसे क्वालिटीज जिस समाज के व्यक्तियों में दिखा देते, जो नेतृत्व करने वाले व्यक्ति दिखा देते हैं, उसको आप चुन सकते हैं। बस इतना ही उसमें हुक्म।
बहुत बहुत साधुवाद भंते जी। समय भी होते चल रहा है, तो बस मैं एक आखिरी प्रश्न बचता है कि जैसे कि धर्म यह तो अकालिको है, ये कभी भी समय के साथ पुराना नहीं होता, कितनी भी कठिनाइयां आएंगी पर धर्म यह जो है हमारा कभी पुराना नहीं होगा, जैसे कि हम जानते हैं। तो अगर आज बाबा साहेब होते तो कौन सी बस एक अगर बात आपके अनुसार चुनते तो कौन सी धर्म की बात चुनते, क्योंकि धर्म तो वैसे सागर जैसा है, पर अगर कोई एक धर्म की बात चुनते तो वो कौन सी चुनते जो इस समाज में सबसे ज्यादा इस वक्त जरूरी है? आपके अनु-, आपके अनुसार एक एक बात आप बताइए। भंते यश, आपका क्या मानना है कि ब-, आज अगर बाबा साहेब होते तो कौन सी एक बात चुनते?
<laughs> देखिए, बाबा साहेब आंबेडकर जी एक बात, एक बात के बारे में बोलेंगे तो बाबा साहेब आंबेडकर जी हमको सबसे उनका पसंद आया उनका करुणा मैत्री के बारे में उनको अभी मन में आया। उनका जीवनचर्या देखने के बाद हमको उस, उनके प्रति एक कारण पे बहुत गौरव आया। क्या कि उनको देखिए इतना बचपन से ऐसा स्वभाव देखिए, बचपन में पढ़ने नहीं दिया, पढ़ने के लिए गया तो उसको, उनको उत्तर भी आता था तो उत्तर देने नहीं देता था। अपना दरी लेकर आना होता था, अपना दरी पे बैठकर अपना मोड़ कर जाते थे। दूसरा तीसरा कारण पानी वो पियोन चपर चर, चपरासी आए तभी पानी पी सकता था, नहीं तो नहीं पी सकता था, तो उठाकर देना पड़ता था। और देखेंगे तो ये कौन है, आगे संविधान लिखने वाले, भारत रत्न बनने वाले, जो दुखों में डूबे हुए लोग को दुख से उभारने वाले, ये महापुरुष हैं। उनका जीवन देखिए, हम लोग थोड़ा मोटा दुख को देखकर बहुत रोते पछताते हैं, उनका जीवन देखिए कितना दुख से बीता, जो महापुण्य से जन्म लिए, जन्मे हैं, इतना दुख में रहकर भी चिल्लाए गरजे नहीं। वो छोड़िए, छो-, बच्चा था बोल सकते हैं, अपना में लोग दरवाजा पे ढकेल देता था, मार देता था, बच्चा सोचिए, जब डिग्री लेकर आया, जॉब मिला, तब भी उनके साथ में एकता का भाव नहीं रखा, गौरव का भाव नहीं रखा, एक सम में क्या बोलता है, में एकता का भाव नहीं था, एक अलग से देखा, भेदभाव किया। तो भेदभाव करने के बाद भी उनके पास पावर था मारने का, हम देखें उनके पास जेल डालने का पावर था, हाथ उठा सकता था, कुछ भी कर सकता था। अभी वो मेन जगह पे है, फिर भी नहीं किए। महात्मा गांधी उनको जो लिया हुआ जो क्या था, वो एक जो संकल्प नहीं थे उनके प्रति, वो महात्मा गांधी रोके, तुरंत में उनके बात करके फिर वो अपना जो संकल्प था वो छोड़ देते हैं बात।
और करुणा से प्यार से बात करते हैं। तो वो बात हमको बहुत टच हुआ, बहुत अच्छा लगा कि हर जगह पे देखते हैं तो वो बहुत करुणा से, बहुत समान समान भाव से, बहुत शांति से निर्णय लिए और दूर देखते थे। कारण क्या, दूर देखते थे। आजकल लोग दूर नहीं देखता है, यहाँ से बस एक किलो देख पाता है, बस एक किलो नहीं, एक किलो किलोमीटर नहीं, एक मीटर भी नहीं देख पाता, इतना अंधा है। तो कारण वही है, बाबा साहेब अंबेडकर जी कितना महान थे। आज वो लेबर लोगों का सारा बारह चौदह घंटा काम करवाता था, आठ घंटा करवाया उनके कारण। कितना पूजा करना चाहिए उनको रोज। इसके बाद बाबा साहेब अंबेडकर जी में स्त्रियों लोगों को पढ़ने आदि के लिए, सब चीज आगे बढ़ने के हक के लिए संविधान में लिखे, गरीब लोगों को कैसे कैसे करना, इतना ही जीवन कैसा था वो एक्शन, लड़ाई झगड़ा नहीं करके मैत्री करुणा का जीवन था। आज हम सभी लोग उन, क्योंकि वो शेर थे, शेर थे, शेर का दूध मिला था उनको, क्या धर्म, शेर का दूध पी, शेरनी का, शेरनी का, शेरनी का दूध पीने वाला दहाड़ता है शेरनी जैसा। तो वो इसलिए वो जो बात था उनका गंभीर था, उत्तम था, श्रेष्ठ था। तो लोग भी ऐसा है। बाबा साहब अंबेडकर जी आज होते तो उन लोग को जगाने जगाने का एक सिस्टम बना। देखिए एक उदाहरण देते हैं, बहुत सुंदर उदाहरण है, आप सुनकर विस्मित हो जाएंगे, बहुत ही सुंदर एक उदाहरण। मतलब एक शेर, शेरनी का एक बच्चा बिछड़ जाता है। बिछड़ जाने के कारण उस शेरनी का बच्चा कहाँ पलता बढ़ता है पता है? सियार के घर में, सियार के ग्रुप में। और सियार उसको पाल पोस के साथ में रखता है क्योंकि छोटा में ही बिछड़ गया था। लेकिन कोई शेर सामान्य शेर नहीं था, केसरिया शेर था। केसरिया शेर मतलब बहुत गंभीर विशेष शेर होता है। लेकिन वो केसरिया जो शेर था, वो शेर में लोमड़ी जैसा ही रहता था, लोमड़ी जैसा पीता था, लोमड़ी जैसा खाता था, लोमड़ी जैसा चलता था, लोमड़ी जैसा करता था, सब लोमड़ी जैसा एक्शन। लेकिन है कौन? केसरिया शेर है। उसको ही पता नहीं हम केसरिया शेर हैं। तो एक दिन हुआ क्या, वो लोमड़ी के बीच से बीच बीच में जा रहा था साथ में, और लोमड़ी भी समझता था वो रूप उसका चेंज है, लेकिन वो हम लोग का जात का। तो एक दिन जा रहा था, जाते समय मतलब मेन शेर आया गरजते हुए कूदते हुए, तो लोमड़ी क्या हुआ, भाग गया, सब भागने लगा। फिर हुआ क्या, साथ में शेर भी भागने लगा, लोमड़ी के साथ जो पला बड़ा बड़ा शेर वो भी भागने लगा। तो शेर के मन में प्रश्न आया, अरे ये क्या हो रहा है, लोमड़ी तो भाग रहा है, वो अपना डर के कारण उसको खा जाएंगे, ये शेर मेरा ही खून आदमी क्यों भाग रहा है, ये कुछ दाल में काला है, कुछ प्रॉब्लम है। शेर क्या करता है, तुरंत दौड़ दौड़ के दौड़ दौड़ के जाता है, सबसे पहले खाने से पहले उसको रोकता है शेर को घेर कर। शेर रुक जाता है, अरे मुझे मत मारो, मुझे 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 कुछ मत करो, मैं हम एक लोमड़ी हैं, हमें माफ कर दो। बोला नहीं तुम लोमड़ी नहीं, तुम शेर हो। तो बोलता है नहीं नहीं स्वामी हम लोमड़ी हैं, पूंछ नीचे करके बात कर रहा है। नहीं नहीं तुम शेर हो। नहीं नहीं हम लोमड़ी हैं, मा- माफ कर दो। फिर बोलते नहीं तुम शेर हो। इसके बाद क्या होता है कि अ, तो बोलता है तुम्हारा मेरा रूप मिलता जुलता है। तो बोलते मिलता जुलता हो सकता है, लेकिन हम लोमड़ी हैं, आप शेर हैं, हमको माफ कर दो, चला दो। तो फिर बोलता है, देखिए सुंदर कहाँ घटना मतलब कहा। तो फिर बोलता है कि नहीं तुमको छोड़ेंगे नहीं, खा जाएंगे, तुमको एक काम करना पड़ेगा, तुम शेर, तुमको चेक करना है तुमको। अरे स्वामी चेक करने का जरूरत नहीं, हम लोमड़ी हैं, बचपन से लोमड़ी हैं। तो नहीं चेक करना है, नहीं तो तुमको जान मार देंगे यहीं पर। तो डर के मारे क्या करना है बताइए महाराज स्वामी। तो बोलता है तुमको अभी ऊपर चढ़ना होगा, पे, पहाड़ पे, पहाड़ के ऊपर चढ़कर जोर से गरजेगा, नहीं तो तुमको खा जाएंगे, जोर से गरजना है, पीछे से हमें। अभी मेन शेर बोल रहा है, और वो भी शेर महाशेर है। तो बोला स्वामी हम नहीं कर, नहीं नहीं कर, खा तुमको जान मार देंगे। बोले ठीक ठीक ठीक। पूरा चारों तरफ घूम कर शरीर तोड़ ताड़ के जोर से गरजता है। वो सोचा कि हम लोमड़ी का आवाज से निकालेंगे, पहले लोमड़ी का धीरे धीरे निकालता था, लेकिन जोर से गरजने के लिए बोलता है तो शेर का आवाज निकलता है, और सारा हाथी घोड़ा भागने लगता है। इसके बाद जानवर बकरी गाय जो जंगल रहता है सब छुप जाता है, क्योंकि केसरिया सिंह था, केसरिया सिंह था, सामान्य सिंह नहीं। तो वैसा ही बाबा साहब आंबेडकर जी होते तो लोगों को उठाते, तुम लोग सामान्य व्यक्ति नहीं है, उठकर आगे बढ़ सकता है, धर्म मिला है, जो दूध है शेरनी का वो मिला है तुम लोग को, वो शेरनी का दूध पीकर गरजो, शेर जैसा रहो। सा- शेर जैसा रहना मतलब लड़ना नहीं, शेर जैसा मतलब अपना आडंबर, अपना खुशी, अपना शांति एक साथ रख रहो, ऐसे मरे हुए जैसा नहीं। तो वो होना चाहिए लोगों में, वो नहीं है। जो मिला हुआ लाभ है उसको कीमत नहीं समझ रहा है, वो शेरनी का दूध पी नहीं रहा, मजबूत नहीं हो रहा। तो वो होना चाहिए, हम लोग भी लोमड़ी जैसा नहीं आचरण करना चाहिए, एक शेर जैसा आचरण करना चाहिए। और शेर जैसा आचरण करने के लिए हम लोग को पर्याप्त सब चीज है। यहाँ तक कि बाबा साहब आंबेडकर जी शेर थे, बाबा साहेब आंबेडकर जी के जो परंपरा है उन लोग शेर जैसा होना चाहिए, लेकिन लोमड़ी जैसा, मुंह सिर्फ शेर जैसा है, शरीर आचरण लोमड़ी जैसा। तो इसीलिए ऐसा नहीं होना चाहिए। और आप सभी लोग को मैं हम आशीर्वाद करते हैं कि आप लोग को भी एक शेर धर्म का आचरण करते हुए बाबा साहेब आंबेडकर जी को गौरव करने के लिए, दिल से मानने के लिए, और क्योंकि करुणा, मैत्री, शील आदि आचरण से ही शेर हुआ। हाँ, ये मेन बात है। उस शेर होने का गुण था करुणा, शील और मैं, अ, करुणा, शील, प्रज्ञा, समाधि और आर्य अष्टांग मार्ग, दस पारमिता, वो सब बाबा साहेब आंबेडकर जी दिमाग से समझते थे, सब आचरण करते थे। तो वो समझता नहीं है लोग, उसी से शेर हुआ है। इसलिए हम आप सभी लोग को आशीर्वाद करते हैं, आप लोग को भी एक, एक केसरिया शेर बनने के लिए दुर्लभ भाग्य मिल जाए। साधु साधु साधु।
काफी अच्छा बताया भंते। भंते सीरियसली आपका क्या विचार है कि एक अगर एक गुण होता
मुझे बाबा साहेब की अगर एक बात की बहुत ज्यादा पसंद है तो ये हम सब जानते हैं कि बाबा साहेब उन समान प्रज्ञा सूर्य तो कोई, कोई उस समय में देखने के लिए नहीं मिलता। पर एक घटना जो मुझे बहुत ज्यादा पसंद है बाबा साहेब की, कि वो ऐसे, अ, कुछ दो भिक्षु उनके लिए अंदर में बैठे हुए थे, इंतजार कर रहे थे उनके। तो जैसे बाबा साहेब अंदर गए तो वो दोनों भिक्षु खड़े हो गए। बाबा साहेब को बात बहुत बुरी लगी। उन्होंने कहा, अरे आप भिक्षु हैं, आपका ये खुद राजा का सर झुकता है और आप मेरे लिए खड़े होंगे, बिल्कुल भी ठीक नहीं है ये। आपने तो किसी के लिए खड़ा होना चाहिए कि आपके आगे राजा झुकता है। तो इस बात से जो भिक्षु संघ के प्रति बाबा साहेब जो श्रद्धा थी, है ना, जो गौ-, गौरव था, मतलब वो भिक्षु संघ को किस रूप में देखते हैं, यानी वो भिक्षु संघ की कल्पना किस रूप में करते हैं कि आप, आप इतने बड़े हैं कि आप किसी के आगे खड़े हो ही नहीं सकते, आपके लोग खड़े होंगे, आप क्यों खड़े हुए? वो बाबा, बाबा साहब खुद भिक्षु को बोलते हैं, आप मैं, मेरे लिए खड़े मत हो, आपके आगे लोग खड़े होते हैं। तो वो जो गौरव था बाबा साहेब के मन में संघ के प्रति, और जब दीक्षा ले रहे थे, और जब दीक्षा ले रहे थे तब भी भरत आनंद कोसलान को क्या बोलते कि मुझे ऐसा भिक्षु लाके दो कि जो मतलब हो। तभी वो दीक्षा के लिए भी उन्होंने भिक्षु इतना अत-, मतलब इतना श्रेष्ठ भिक्षु चूज किया। मतलब यानी वो कितने भिक्षु संघ को लेके कितने उनकी जो एक श्रद्धा है, जो गौरव भाव बोलेंगे, मुझे हमेशा से पसंद आया है। और भरत आनंद कौशल्यान और बाबा साहब के साथ जब जब उनकी जो आपस में जो चर्चा हुई है, जो हंसी मजाक हुआ है, उसमें भी देख के जो मुझे ऐसा लगता है कि देखो इतना विद्वान इंसान जो बुद्धिज्म को खुद इतना एक अलग पहलू से जानता है, पर संघ का जब गौरव की बात आती है तो इतना सुंदर तरीके से करता है। और अभी के लोग तो बाबा साहब समान उनकी प्रज्ञा होंगी भी नहीं। उन्होंने जितने संघ को देखा है, श्रीलंका के, म्यांमार के संघ को देखा है, उन्होंने थाईलैंड के संघ को देखा है, और फिर भी संघ के प्रति उनकी इज्जत, इतना गौरव, तो मुझे बात बहुत बहुत ज्यादा दिल को एकदम लुभाती है कि आह, कि श्रद्धा देखिए, तो वह बात मुझे हमेशा से पसंद आएंगी। और ये बात आज बहुत जरूरत है भारतीय, स्पेशली महाराष्ट्र के उपासकों को। मैं यही फिर से फोकस करूंगा महाराष्ट्र के उपासकों को, बार बार स्ट्रेस करके बोलूंगा, स्टैम्प लगा के बोलूंगा महाराष्ट्र के उपासकों को, क्योंकि बाकी जगहों के तो नहीं, क्योंकि मैं कर्नाटक उधर के भी, साउथ के भी उपासकों से मिला हूँ, यूपी के भी उपासकों से मिला हूँ, उनमें जो एक उजूता है, जो एक नम्रता है, वो महाराष्ट्र के उपासक में बहुत रट्टी स्वभाव के हैं, चंड स्वभाव के महाराष्ट्र के। और यह जो बात है बाबा साहब से बहुत सीखने लायक है। तो ये अगर सीखेंगे तो बहुत हो जाएंगे, क्योंकि प्रज्ञा का गुण तो हम सभी ले ही रहे हैं। हमारे समाज में, महाराष्ट्र के समाज में एक बात बहुत अच्छी है बाबा साहब की कि हर कोई अपने बच्चे को सिखा रहा है, पढ़ा रहा है, आगे बढ़ा रहा है, नौकरी के काबिल बना रहा है। पर वो जो नम्रता थी उनमें भिक्षु संघ के प्रति, वो एक बात जरूर सीखनी चाहिए उपासकों ने, मुझे ऐसा लगता है। और दूसरी बात, आपने तो एक ही बात बोली थी, पर फिर भी दूसरी बात जो मुझे बहुत पसंद है, किताबों को लेके उनका प्यार, वो, वो तो बिल्कुल कहने कहने योग्य है। तो ये दो बातें मुझे बाबा साहब की बहुत ज्यादा प्रिय है।
साधु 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 भंते जी। अब जान लेते हैं भंते गुणानंद से कि उनका क्या विचार है कि अगर वो एक बात चुनते तो वो कौन सी बात चुनते बाबा साहेब की।
<laughs>
धर्म अकालिक है और सांदृष्टिक भी है, और इसको देखने के लिए किसी को आ, बस किताबें मात्र पर्याप्त नहीं होती है। जो व्यक्ति धर्म के अंगों को अपने जीवन में धारण करता है तो उस धर्म के अकालिक स्वभाव को वो समझ लेता है, इसलिए वो धर्म कभी बूढ़ा नहीं होता। ठीक है, भगवान के समय में जैसे लोभ होने से जैसे लोग दुखी और व्याकुल होते थे, और वैसे ही आज भी होते हैं, इसीलिए ये अकालिक है। भगवान के समय में भी जैसे लोभ को दूर करने से, मन निर्मल होने से जैसे सुखी बनते थे, वैसे भी आज भी होते और कल भी होंगे, इसलिए इसे कहते हैं अकालिक। ठीक है, तो भगवान का धर्म ऐसे मंगलदायी है, मंगल करने वाला है। और बाबा साहब ने आ, इसी संदिष्टि को, अकालिको, ओपनाई को आदि धर्म गुणों से युक्त धर्म को ही अपनाया है और हम हम लोगों को भी दिया है, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन बाबा साहब ने ऐसे आ, मतलब समग्र धर्म की शिक्षा को देखने के बाद भी आ, बाबा साहब ने खास करके अपने लिए कुछ मार्ग चुना था। और ये मार्ग आपने अगर देखा जाए तो buddha एंड his धम्म के अंतिम पेज पर एक प्रतिज्ञा है बाबा साहब, याद होगी आप सभी लोग। बाबा साहब क्या कहते पता है?
कि अपने आप को धन्यता देते हैं कि मुझे ऐसा सौभाग्य मिला है, लेकिन भविष्य में जब कभी संसार में, यानी कि भारत भूमि में, जम्बू द्वीप में, जब कभी संसार में सम्यक संबुद्ध का प्रादुर्भाव यानी कि जन्म हो, उस समय मुझे भी मनुष्य का जन्म मिले और उन भगवान का साक्षात मुझे दर्शन हो, भगवान का साक्षात मुझे दर्शन हो, और उस दर्शन होकर अपना मंगल साध्य करने के यानी कि निर्वाण पाने के लिए जो भी है उनको वो पाने का सौभाग्य मिले। ये उनकी उदारता, ये धर्म का ज्ञान और उनकी करुणा, ये सारे सद्गुण उसके समाये हुए हैं। तो ये अकालिक धर्म के समग्र धर्म को उन्होंने तो अपनाया है, लेकिन संक्षिप्त रूप में अपने लिए कुछ ऐसे सद्गुण जो उन्होंने अपनाए हैं, तो उनमें ये सबसे श्रेष्ठ बात है। और इसीलिए मैं कहता हूँ कि वे बोधिसत्व हैं। जो लोग ऐसी निंदा करते हैं कि बाबा साहब बोधिसत्व या नहीं है, <clears throat> तो अलग-अलग तरह के तर्क भी बताते हैं, है ना, अलग-अलग तरह के ग्रंथों के रेफरेंस देकर उनकी निंदा करते हैं। कुछ लोग तो इतने द्वेष से भरे होते हैं कि सोच नहीं सकते। <clears throat> आज ही किसी ने मुझे प्रश्न पूछा था कि एक आदमी ने कहा कि वो मतलब अभी नहीं बोल सकते, बहुत अभद्र वाणी से कहा। तो मैंने <clears throat> उनको सरल शब्दों से कहा कि उनका क्या जाता है, उनको क्या पता है, है ना, वो जिस समुदाय में उनका जन्म हुआ है, उनका इतना भी उनको उसका ये नहीं, हवा भी नहीं लगी, तो उनके बारे में जानना तो बहुत दूर की बात है। और दो किताबें पढ़ लिया, खुद को ज्ञानी समझ रहे हैं और बाबा साहब के बारे में अभद्र बोल रहे हैं, <clears throat> है ना। तो ये उनकी लायकी नहीं, ये उनका द्वेष है, घमंड है, ओके। लेकिन बाबा साहब के जीवन को देखने के बाद, उनके जीवनचर्या को देखने के बाद, जो हम देखते हैं उनकी मैत्री और करुणा को देखते हैं और अंतिम उसकी जो प्रतिज्ञा देखते हैं, उससे भी हम एक प्रमाण कर सकते हैं कि उनका ये बोधि का मार्ग, धर्म का मार्ग है और एक अच्छा इंसान, इसलिए <clears throat> कोई डाउट नहीं है और यही सबसे अच्छी, ठीक है, ध्यान दो।
बहुत बहुत साधुवाद भंते जी, बहुत बहुत साधुवाद आप सभी को। आज के अब प्रश्न खत्म होते हैं। काफी अच्छा लगता है जब आपके जैसे भिक्षु, इतने विद्वान भिक्षु हमें मिलते हैं समाज में, हम कहीं ना कहीं उनका लाभ उठा पाते हैं, तो काफी अच्छा लगता है, काफी कृतज्ञ लगता है। आपको बहुत बहुत साधुवाद और एक बार मैं आदरणीय वंदन भंते
आज अभी अभी एक दूसरी एक विशेष बात, सेशन समाप्त होने से पहले <clears throat> अ, हम कुछ पुण्य अनुमोदन करते हैं।
जी भंते।
आज 6 दिसंबर है, बाबा साहब के, अ, मतलब डेथ एनिवर्सरी है, तो <clears throat> तो हम उनके प्रति कृतज्ञता भाव जताते हैं, क्योंकि उन्होंने जो उपकार किए हैं उसका कोई मतलब मोल नहीं है, उसके प्रति बदले में कुछ हम दे सके।
क्योंकि भगवान बुद्ध भी कहते हैं कि जिस व्यक्ति के कारण धर्म मिलता है, बुद्ध मिलते हैं, संघ मिलते हैं, उसको किसी भी भौतिक चीजों से उसको प्रति मतलब मोबदला देकर ऐसा कुछ उसको उपकार से छुटकारा नहीं पा सकते हैं। और ऐसे अनंत उपकार बाबा साहब के हैं। तो हम <clears throat> तो इस उपकार करने वाले बाबा साहब के उपकारों को स्मरण करते हुए कृतज्ञता भाव से जो भी मतलब एक सम्मान करते हैं कि हमने अपने श्रमण जीवन में, यहाँ तक कि आपने मेरे मतलब करीब करीब इस तेईस साल से मैं इस धर्म जीवन में हूँ, तो इतने समग्र इस जीवन में मैंने जो कुछ भी मैंने पुण्य अर्जन किया है, वो सारा पुण्य मैं बाबा साहब जी को अनुमोदन करता हूँ। और इस पुण्य के अनु अनुमोदन से बाबा साहब को संसार की सभी दिव्य सुख शांति मिले और उनके सभी परम श्रेष्ठ संकल्प परिपूर्ण होने के लिए ये समग्र पुण्य हेतु प्रत्यय बने, इसी सद्भाव से गौरव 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 से मैं सम्मानित कर ले।
हम भी पिछले विगत आठ इस श्रमण जीवन ने पिछले आठ सालों से जो कुछ पुण्य अर्जित किए हैं, जो कोई पुण्य किए हैं, अपने उस सभी पुण्य को बोधिसत्व बाबा साहेब जी को अर्पण करते, अनुमोदन करते हैं और उन्हें विश्व के सभी सुख, दिव्य सुख, शांति उन्हें प्राप्त होते रहे और इसी प्रकार से हम अपने पुण्य में उनको सहभागी करते हैं। साथ।
अगर उपासकों के कोई भी
लगता है हम हम भी पुण्य अनुमोदना करते हैं उनको, क्योंकि भगवान बुद्ध का जो धर्म है पांच हजार साल तक रहेगा करके हम लोग सब सुने हैं। तो पांच हजार साल रख रहेगा करके अगर हम लोग ये यहाँ नहीं बताया गया है कि पांच हजार साल तक भारत में रहेगा, एक अट्टकथा में आता है। तो पांच हजार साल तक धरती पे रहेगा, इस दुनिया में रहेगा। तो पांच हजार का तो हम लोग ऐसा होना चाहिए कि हमारा देश में रहे पांच हजार साल तक, ऐसा वातावरण बनाना चाहिए, ऐसा ऐसा कुछ हानि ना हो। धर्म को हमारा देश में से जन्म लिया, दिया जला देश से, और दिया तले अंधेरा ना हो। दिया को दिया के नीचे भी रोशनी लाने के लिए उठाकर अच्छे से पकड़ के रखना है। तो उसके लिए हम सभी लोग का एक जिम्मेवारी बनता है जो बाबा साहब अंबेडकर जी दी, वो जिम्मेवारी हम लोग अपने अपने एक कर्तव्य के रूप में निभाना चाहिए। जैसे हम लोग रोज ब्रश करते हैं, खाते हैं, पीते हैं, सोते हैं और पत्नी का सेवा करते हैं, बच्चा की सेवा करते हैं, वो जिम्मेवारी है घर का। वैसा ही धर्म का जिम्मेवारी के रूप में एक अंश के रूप में हम लोग लेना चाहिए कि ये बुद्ध शासन का चिरकाल के लिए, ये बुद्ध शासन को आगे ले जाने के लिए। नहीं तो हम लोग अंतिम पुरुष बन जाएंगे अगर धर्म सुनते हैं और दूसरे को, दूसरे के लिए कुछ मदद नहीं कर रहे हैं तो, दूसरे के लिए कोई सपोर्ट नहीं कर रहे हैं तो, दूसरे को दे नहीं कर पा रहे हैं तो, दूसरे को मतलब अपने परंपरा को, आने वाले बच्चे को, आने वाले पीढ़ी को, अपने दोस्त यार को नहीं दे रहे हैं तो हम अंतिम पुरुष बन जाएंगे। अंतिम पुरुष नहीं बनना चाहिए। तो हम लोग में सपोर्ट होना चाहिए धर्म के लिए, और इस देश में ही अंतिम समय तक धर्म रहे करके मैं ये विचार रखते हुए हम लोग धर्म का काम करना चाहिए, कल्याण करुणा मैत्री से। तो इसलिए हम लोग जो भी पुण्य का काम की, धर्म का काम की और धर्म साकच्छा की, जीवन में जो भी पुण्य जमा की, वो सारा पुण्य हम लोग बाबा साहेब आंबेडकर जी को विशेष कर करुणा मैत्री के साथ, गौरव के साथ अनुमोदन करते हैं। उनको जो मनोकामना था वो पूर्ण हो, उनको भी सब सुख संपत्ति सुविधा मिल जाए, उनको भी उत्तम निर्वाण सुख को पाने के लिए दुर्लभ भाग्य मिल जाए करके हम पुण्यानुमोदना करते हैं। साधु साधु साधु।
Thank you.
साधु साधु साधु। नमो बुद्धाय, वंदामि भंते जी। बहुत ही सुंदर तरीके से विश्लेषण करके सभी प्रश्नों के उत्तर बताए सभी भंते, सभी आदरणीय भंते जी को बहुत बहुत साधुकार करते हैं। आपका अनमोल समय दिए इसलिए आपको बहुत मंगल कामना साधुकार करते हैं। अगर आपकी अनुमति हो तो हम बुद्ध धम्म संघ क्षमा याचना कर सकते हैं।
हम्म, करिए। अच्छा।
साधु साधु साधु। कायेन वाचा चित्तेन पमादेन मया कतं अच्चयं खमामि भन्ते भूरि पय्या तथागत। कायेन वाचा चित्तेन पमादेन मया कतं अच्चयं खमामि धम्म सन्दिट्ठिक अकालिक। कायेन वाचा चित्तेन पमादेन मया कतं अच्चयं खमामि संघ पुण्यं खेतं अनुत्तर।
साधु साधु।
पुण्यानुमोदन याचना। ओकास वन्दामि भन्ते मया कतं पुण्यं सामिना अनुमोदितब्बं।
साधु साधु अनुमोदामि।
सामिना कतं पुण्यं मय्यं तातब्बं।
साधु साधु अनुमोदत।
ओकास द्वारत एन कतं सब्बं अच्चयं खमत मे भन्ते।
खमामि खमतब्बा सुखी होन्तु।
ओकास खमामि भन्ते। द्वितीयंपि ओकास खमामि भन्ते। तृतीयंपि ओकास खमामि भन्ते।
पूरा आशीर्वाद है भगवान बुद्ध के आशीर्वाद से, श्री सद्धर्म के आशीर्वाद से, आर्य महासंघ के आशीर्वाद से तथा हमारे गुरुबंती के आशीर्वाद से तथा अभी जो पुण्य की धर्मदान का पुण्य, उस धर्मदान का पुण्य के बल से आप सभी लोग सुखी हो, मंगल हो, कल्याण हो। आप सभी लोग को धर्म के रास्ता पे जाने के लिए, पुण्य करने के लिए, खुशी से जीवन बिताने के लिए और उत्तम निर्वाण सुख को पाने के लिए दुर्लभ भाग्य मिल जाए। साधु साधु साधु।
साधु साधु साधु।
नमो बुद्धाय।
बहुत बहुत साधुकार करते भंते जी आप सभी को।